हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Unacademy, let's crack UPSC CSE Hindi. It's me Chanchal Kumar Sharma और भारत के संविधान राज्य व्यवस्था m laxmikant की हमारी इस सीरीज में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस समय हम लोग अध्याय 16 तक आ चुके हैं, 16 चैप्टर हमारे कंप्लीट हो गए और आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर के बारे में, and that is chapter number 17, अध्याय 17, राष्ट्रपति, द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। जब हम बात करते हैं भारत के राष्ट्रपति की तो इसका मतलब यह है कि हम बात करने वाले हैं संघ की कार्यपालिका की। आप सभी को पता होगा संघ की कार्यपालिका, जिसमें भारत के राष्ट्रपति पहले नंबर पर आते हैं, वहां से शुरुआत होती है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, देन भारत के प्रधानमंत्री, मंत्री परिषद केंद्र की, और उसके बाद भारत का महान्यायवादी। इन सबसे मिलकर बनती है भारत की संघ की कार्यपालिका। कार्यपालिका किसी भी सरकार का एक महत्वपूर्ण अंग होता है। हम सभी जानते हैं कि किसी भी सरकार के तीन अंग होते हैं, एक विधायिका, एक कार्यपालिका, एक न्यायपालिका। जिस कानून को विधायिका बनाती है उसी कानून को कार्यपालिका लागू करती है। तो हमने जैसा कि देखा था कि भारत में एक सरकार केंद्र में है और एक सरकार राज्यों में है। मैं आपको पढ़ा चुका हूं संघीय प्रणाली बनाम एकल प्रणाली। संघीय प्रणाली के हिसाब से दो सरकारें हैं, केंद्र की सरकार, राज्य की सरकार। केंद्र सरकार में भी विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका है, राज्य की सरकार के पास भी है। तो केंद्र की कार्यपालिका आज हम लोग पढ़ेंगे। अध्याय जैसे इस चैप्टर, इस बुक में अगर मैं देखूं तो laxmikanth में अध्याय 17 है, चैप्टर नंबर 17 है, लेकिन वैसे वो हमारे भारत के संविधान का भाग 5 है। संविधान का भाग 1 हमारा हो चुका है, संघ और उसका राज्य क्षेत्र, भाग 2 नागरिकता, भाग 3 मौलिक अधिकार, भाग 4 भारत के राज्यों में नीति के निदेशक तत्व राज्यों के लिए, और भाग 4 का मूल कर्तव्य। आज हम पढ़ने वाले हैं भाग 5। आज के session में मैं आपको बताऊंगा भारत के राष्ट्रपति, जो कि इस देश के प्रथम नागरिक हैं, फर्स्ट पर्सन है, हेड ऑफ द कंट्री है। चूंकि संसदीय प्रणाली है तो जैसे दिखता है वैसा है नहीं। ये सबसे शक्तिशाली आपको दिखाई जरूर देते हैं, लेकिन इनकी शक्तियां नाम मात्र की है। इनकी सारी शक्तियां मंत्रिपरिषद की और सरकार की होती है। फिर भी पद बड़ा महत्वपूर्ण है, तो इसके बारे में जानना भी जरूरी है। कैसे चुने जाते हैं भारत के राष्ट्रपति? बहुत सारे बच्चों को ये कंफ्यूजन होता है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का इलेक्शन कैसे होता है, कैसे निर्वाचित होते हैं ये, तो इनको चुना कैसे जाता है, विधायक और सांसद कौन-कौन वोट डालता है, कैसे वोट डालता है, मतों की गणना कैसे होती है, मतों का मूल्य कैसे निकाला जाता है, वैल्यू ऑफ वोट जो है, एक मत का मूल्य, चाहे विधायक का हो सांसद का हो, उसकी एक पर्टिकुलर वैल्यू होती है।
उस पर डिस्कस करेंगे। फिर भारत के राष्ट्रपति को हटाया कैसे जाता है, निर्वाचन, योग्यता, शपथ, बहुत सारी चीजें आज के session में आपके साथ डिस्कस करने के लिए। तो लास्ट तक session को देखते रहिएगा, एक एक चीज क्लियर होती जाएगी। तो शुरुआत करें आज के session की, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अनअकैडमी पर आपको पता है कि इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स, मैं और मेरे साथ ऐसे कई सारे एडुकेटर्स हैं जो आपको आपकी तैयारी में गाइड करते हैं, आपको हेल्प करते हैं प्रिपरेशन में आपकी। और इस समय अनअकैडमी बहुत सारे ऑफर्स दे रहा है आपको सब्सक्रिप्शन के लिए, तो आप अभी इन ऑफर्स का फायदा उठाएं इससे पहले कि प्राइसेस बढ़ जाए। और अभी अनअकैडमी आपके पास एक और बड़ी अपॉर्चुनिटी लेके आ रहा है, Unacademy Civil Services Championship, जो कि 27 मार्च को होगा। ये एक टेस्ट है, इसमें भाग लीजिए फ्री में, कोई पैसा नहीं लगेगा। कोई भी भारत में कोई भी व्यक्ति, चाहे वो कहीं भी रहता हो, वो इसमें भाग ले सकता है। और वो इस रेफरल कोड को यूज करे, सी के लाइव, इसको ज्वाइन करे और इसमें भाग लेके आप scholarshi जीत सकते हैं, प्राइसेस जीत सकते हैं कई सारे। और ये एक और तोहफा आपको अनअकैडमी का, यदि आप में से किसी का यूपीएससी मेंस निकला है इस बार का 2021 का, या आपके जानने पहचानने वालों में से किसी का मेंस 2021 निकला हो, तो आपको पता है कि बहुत जल्दी इंटरव्यू स्टार्ट होने वाले हैं। अनअकैडमी लाया है एक free and comprehensive interview guidance programme for UPSC CSE 2021। मतलब आप फ्री में मॉक इंटरव्यू यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं, एक्सपर्ट्स का पैनल बनता है और वो आपको इंटरव्यू की प्रिपरेशन में, आपके व्यक्तित्व के विकास में, परीक्षण में आपकी बहुत हेल्प करते हैं। अच्छी बात यह कि ये फ्री है, मेरी बात समझ रहे हैं आप, इसके लिए कोई चार्ज नहीं है। कोई भी व्यक्ति जिसका मेंस निकला हो वो इसमें भाग ले सकता है। पिछले साल 170 प्लस टॉपर्स जो है यहाँ भाग लिए थे, उन्होंने यहाँ पार्टिसिपेट किया था मॉक इंटरव्यू में फ्री में, और वो सेलेक्ट हुए हैं। तो आप में से कोई भी इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकता है। लास्ट जो आपका बचा हुआ पार्ट है एग्जाम का, उसमें आपको अनअकैडमी हेल्प करता है। फिर आपको टेस्ट सीरीज का भी सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है, जी जीएस और सीसेट की प्रीलिम्स की 6 महीना या साल भर का। और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी आप ले सकते हैं। आप जब भी आप कोई भी अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लें, सी के लाइव रेफरल कोड यूज करें, आप नॉर्मल 1 साल, 2 साल, 3 साल या आइकॉनिक 1 साल, 2 साल, 3 साल का सब्सक्रिप्शन लें इस कोड को यूज करके, तो आपको मेरा पर्सनल गाइडेंस मिलेगा हमेशा। ठीक है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, जो भी सब्जेक्ट्स मैं आपको पढ़ाता हूँ उसमें व्यक्तिगत आपको मेरा मार्गदर्शन मिलता रहेगा अगर आप इस रेफरल कोड को अप्लाई करते हैं सी के लाइव को। चलिए शुरू करें। तो भारत के राष्ट्रपति, अब ऐसा तो आप में से कोई व्यक्ति नहीं होगा जो इस पद से, इस नाम से परिचित नहीं है। भारत के राष्ट्रपति दरअसल आप सभी को पता है कि इस देश के प्रथम नागरिक हैं, इस देश की संघ की कार्यपालिका के प्रमुख हैं, महामहिम कहे जाते हैं, और ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण पद है।
दरअसल इस पद के साथ कई सारी जिम्मेदारियां जुड़ी हुई है, एक प्रकार से ये प्राधिकार का पद है और इसी के साथ इस पद के साथ कई सारे संवैधानिक प्रावधान भी हैं जो हमें समझने हैं और जो हमें पता होना चाहिए। इससे पहले कि मैं आपको session स्टार्ट करूं और आपको बताऊं, आप पहले मुझे एक बार बताइए, आवाज वगैरह तो ठीक आ रही है? किसी तरह का कोई ऑडियो वीडियो में आपको प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा है? Am I audible enough? और यदि आप में से किसी लर्नर का अध्याय 16 छूटा हो, आपातकाल वाला, बहुत बढ़िया चैप्टर है, मजा आएगा आपको। उसको पिछले प्लेलिस्ट में जाइए, रिकॉर्डेड session में जाके देखिए, मैंने आपको अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ तीनों तरह के आपातकाल वहां पर अच्छे से क्लियर करवाए हैं, बताए हैं। एक एक प्रावधान को हमने खोद खोद के उसमें से टटोला और उसको समझने की कोशिश की है। तो यदि आपने एक बार मेरा वो अध्याय 16 देख लिया, चैप्टर 16 इसके पहले वाला, तीन, तीन session लगे थे लगभग हमको, और पूरे तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ तीनों आपातकाल कंप्लीट हो गए। और अगर आपने एक बार वो session देखा, देखो बार बार थोड़ा थोड़ा देखने से अच्छा है एक बार पूरा देख लीजिए कहीं पर अच्छे से, तो आपको आगे फिर कभी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी उस चैप्टर को कहीं भी। ठीक है, चलिए तो मैं स्टार्ट कर रहा हूं। प्रेसिडेंट, भारत के राष्ट्रपति। तो हमने देखा कि हमारे यहाँ पर जो संविधान है भारत का, भारत के संविधान में जो भाग पांच है और भाग पांच में जो अनुच्छेद बावन से अठहत्तर तक के प्रावधान है, 52 टू 78, क्या है इसमें? दरअसल पूरे भाग पांच की अगर बात करूं तो अनुच्छेद बावन से लेकर तो अनुच्छेद 52 से 141 तक, 141 तक जो है हमारा भाग पांच है, 151 तक, 151 तक भाग पांच है। फिर 152 से आप देखोगे कि 152 या एक सौ बावन से लेकर राज्य के प्रावधान भाग 6 के प्रावधान शुरू हो जाते हैं। तो ये हमारा जो बावन से अठहत्तर है ये संघ की कार्यपालिका है। इसके बाद 79 से आप देखोगे 123 तक वो संघ की विधायिका है। 124 सुप्रीम कोर्ट से लेकर तो आपका 151 तक केंद्र की न्यायपालिका, सीएजी वगैरह आता है। ठीक है, तो ये पूरा के पूरा जो है हमारा भाग पांच, वैसे तो मैंने आपसे कहा कि बावन से एक सौ इक्यावन तक है, लेकिन हमें जो है सिर्फ पहले कार्यपालिका पढ़नी है, फिर विधायिका पढ़ेंगे, फिर हम न्यायपालिका की तरफ जाएंगे। संघ की कार्यपालिका में कौन कौन आता है? संघ की कार्यपालिका में आते हैं राष्ट्रपति, संघ की कार्यपालिका में आते हैं उपराष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्री, हमारा केंद्रीय मंत्री परिषद। दरअसल ये मंत्रिमंडल शब्द है ना, इसकी जगह यहाँ पर मंत्री परिषद शब्द ज्यादा सही रहेगा।
अब कई बार किताबों में भी थोड़ा बहुत गड़बड़ हो जाता है, है ना, टाइप करने में, और ऐसा नहीं है कि किताबों में मिस्टेक्स नहीं होती। मैं आपको लगभग लगभग सभी किताबों में बता दूं कि थोड़ी बहुत छोटी मोटी मिस्टेक्स किताबों में हो जाती है। यहाँ एग्जैक्ट शब्द जो आएगा वो मंत्री परिषद आएगा, यहाँ मंत्रिमंडल नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि मंत्रिमंडल थोड़ा सा सीमित होता है। मंत्री परिषद में आपको राज्य मंत्री और उपमंत्री भी मिल जाते हैं। तो मंत्री परिषद और महान्यायवादी, जो हमारे अनुच्छेद छिहत्तर है संविधान का, इसमें आपको एक महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल मिलेगा, ठीक है। अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी से जुड़े हुए प्रावधान, वो संघ की कार्यपालिका का ही अंग माना जाता है। अब यदि मैं इसको राज्य से तुलना करूं, यही के यही आपको राज्य का मामला भी साथ में होता जाएगा ताकि बाद में दिक्कत नहीं आएगी। राज्य की कार्यपालिका में राष्ट्रपति की जगह आ जाएंगे राज्यपाल, गवर्नर। राज्य की कार्यपालिका में उपराष्ट्रपति जैसा कोई पद नहीं है। आपको स्टेट एग्जीक्यूटिव में कोई भी जो है ना, ये वाइस जैसे प्रेसिडेंट होते हैं हमारे, वैसा आपको कोई उपराज्यपाल, लेफ्टिनेंट गवर्नर का कोई पद वहां नहीं मिलेगा। यहाँ प्रधानमंत्री है तो आपको वहां पर मिल जाएंगे मुख्यमंत्री। यहाँ मंत्री परिषद है, वहां भी एक मंत्री परिषद है। यहाँ महान्यायवादी है तो वहां पर महाधिवक्ता है। बस ऐसे पढ़ोगे ना कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। जहां आपको जो दिख रहा है उसकी जगह वहां पर एक दूसरा पद आपको राज्य में दिखाई देगा, तो वहां महाधिवक्ता आ जाएगा। आर्टिकल 76 में ये है और 165 में आपको राज्य का महाधिवक्ता मिल जाएगा। अब हम लोग शुरुआत करते हैं फिर से हमारे भारत के राष्ट्रपति के बारे में। तो पहले राष्ट्रपति का निर्वाचन, राष्ट्रपति का चुनाव, राष्ट्रपति के पद की योग्यताएं, शपथ वगैरह समझ लेते हैं। Then we will discuss about the power of the president. उसके बाद हम बात करेंगे भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में, उनकी भूमिका के बारे में। दरअसल एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से बनता है, जानते हैं क्या? एक क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट बनता है, role of the president. Question क्या है? क्वेश्चन है भारत के राष्ट्रपति की भूमिका। अब ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्यों है यहां से? ये इसलिए इतना इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत के राष्ट्रपति वास्तविक प्रमुख नहीं है हमारे देश के। सारी शक्तियां उनके पास जो है वो नाम की है। मैंने आपको पहले भी बोला था, संसदीय प्रणाली की एक बहुत बड़ी विशेषता होती है, यहाँ दोहरी कार्यपालिका होती है। याद करो उस session में जब मैंने आपको पार्लियामेंट्री सिस्टम पढ़ाया था, तब मैंने आपको बताया था संसदीय प्रणाली दो प्रकार की होती है, एक नाम की एक काम की। याद आया? मेरे हर session में मैंने लगभग लगभग आपको ये बात बताई है, संसदीय कार्य प्रणाली दो तरह की होती है, एक नाम की एक काम की। तो ये जो हमारे भारत के राष्ट्रपति हैं ये नाम की कार्यपालिका, एक काम की नहीं है।
काम की राष्ट्र जो है कार्यपालिका वो हमारे प्रधानमंत्री है। तो role of the president, Bharat के राष्ट्रपति की भूमिका पूछी जाती है। क्या भूमिका है वो आखिर में आप खुद समझ जाओगे। एक बार पूरा के पूरा इस चैप्टर को समझ लो, आप इस क्वेश्चन को लास्ट में खुद लिखने में सक्षम हो जाओगे। मुझे आपको बताना भी नहीं पड़ेगा कि इसमें क्या लिखना है। Okay, you will be able to write the answer. ठीक है, आप अपने आप से लिख पाओगे। तो ये भारत के प्रमुख है, राज्य प्रमुख है, हेड ऑफ द कंट्री है। मैंने पहले भी आपसे कहा है कि हमारे यहाँ जब संविधान बना था तो उस समय भारत एक डोमिनियन था। बिफोर 26 26 जनवरी 1950 से पहले भारत एक डोमिनियन स्टेटस वाला राज्य था, एक डोमिनियन। क्यों? क्योंकि भारत की हेड ऑफ द कंट्री कौन था? भारत के देश का प्रमुख हेड ऑफ द कंट्री जो है वो थी हमारे ब्रिटेन की महारानी, क्राउन, ताज। 26 जनवरी 1950 को हमने भारत के लिए एक निर्वाचित राष्ट्रपति का प्रावधान किया और इसीलिए हर साल 26 जनवरी को हम लोग हाथ में तिरंगा लेके और गणतंत्र दिवस मनाते हैं। आगे समझ में? और इसीलिए गणतंत्र दिवस क्यों मनाया जाता है 26 जनवरी को? कई बच्चों को तो पता भी नहीं होता कि गणतंत्र दिवस, उनसे पूछो कि 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस क्यों मनाते हैं, वो कहेंगे सर ये इस दिन संविधान लागू हुआ था या फिर इसी दिन क्यों हुआ था, तो बता देंगे ज्यादा से ज्यादा कि 26 जनवरी को पहली बार 1930 में स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। थोड़ा बहुत हिस्ट्री पढ़े होते तो ये भी पता होता। एग्जैक्ट मीनिंग यही है कि भारत के राज्य प्रमुख भारत में तब से राष्ट्रपति जो है एक निर्वाचित राष्ट्रपति का यहाँ पर व्यवस्था हुई और वंशानुगत शासन समाप्त हो गया। वंशानुगत शासन, देखो इसका कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, सीधे सीधे से पढ़ने में मजा नहीं आता, पूरा कॉन्सेप्ट समझते तो मजा आता। जानते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी भारत में। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद हमने कंपनी को टाटा बाय बाय बोल दिया, ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन खत्म हो गया, भारत में क्राउन का शासन शुरू हुआ। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? ताज का शासन। अब मुझे एक बात बताओ कि भारत का जो प्रमुख था वो ताज था, क्या हमने किसी महाराजा या महारानी को चुना था? क्या आपने किसी महाराजा या महारानी को चुना कभी ब्रिटेन के कि हमारा अगला प्रमुख ये होगा? जो भी उनका बेटा बेटी जो भी होता वो अगला महाराजा या महारानी बनता रहा। वंशानुगत शासन था, राजा का बेटा राजा बनता है वहां पर। तो हमारा हेड ऑफ द कंट्री जो था वो आपको पता है कि वो निर्वाचित नहीं था, वो वंशानुगत शासन था। इस वंशानुगत शासन का अंत किया भारत के राष्ट्रपति ने, निर्वाचित राष्ट्रपति ने। तो ये हो गया इसके पीछे का पूरा माजरा। ये भारत के पहले नागरिक हैं, फर्स्ट पर्सन कहलाते हैं और राष्ट्र की एकता, अखंडता और सुदृढ़ता का प्रतीक है।
अच्छा, भारत के राष्ट्रपति इस देश की एकता, अखंडता, सुदृढ़ता के प्रतीक कैसे हैं? भाई 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। चाहे आप किसी भी इलाके में चले जाओ, सबका राष्ट्रपति एक ही है, भारत का राष्ट्रपति। तो ये पूरे देश को, क्योंकि सबके देखो आप एक सूत्र में पिरोते हैं, ये हमारे संघ की कार्यपालिका के प्रमुख ही नहीं है, ये हमारे देश के प्रथम नागरिक भी है और ये हमारे देश के प्रमुख भी है। इसलिए ये राष्ट्र की एकता, अखंडता और सुदृढ़ता के प्रतीक। अब राष्ट्रपति का निर्वाचन, आगे जो मेन काम की बात समझने वाली है कि भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है। आपने हमेशा देखा होगा कि भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन तो होता है, हर पांच साल में एक बार भारत के राष्ट्रपति का चुनाव होता है। क्या कभी आपने किसी भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डाला है? क्या आपके पड़ोसी ने डाला है? नहीं डाला। क्यों नहीं डाला? क्योंकि राष्ट्रपति का चुनाव जनता द्वारा भारत में प्रत्यक्ष नहीं होता। ठीक है, भारत में राष्ट्रपति का चुनाव या निर्वाचन जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से नहीं होता, बल्कि उनको चुनता है एक निर्वाचक मंडल, इसे बोलते हैं इलेक्टोरल कॉलेज। एक निर्वाचक मंडल बनेगा और वो निर्वाचक मंडल जो होता है उसके सदस्य भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन करते हैं। तो फिर हमारी क्या भूमिका? भारत के राष्ट्रपति को चुनने में हमारी क्या भूमिका है? हमने तो चुना नहीं, ये तो किसी निर्वाचक मंडल ने चुना, तो आपकी भूमिका भी है उसमें। इसलिए आपकी भूमिका है क्योंकि जो लोग भारत के राष्ट्रपति को चुन रहे हैं उनको चुनने में आपकी भूमिका थी। आपने उन्हें चुना तो वो राष्ट्रपति को चुन पाए। यदि राष्ट्रपति को, यदि आप उन्हें चुनते ही नहीं तो फिर राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता? तो इसीलिए बोल सकते हैं कि जनता द्वारा, यदि मैं ये कहूं कि भारत के राष्ट्रपति का चुनाव जनता द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से होता है, क्या ये सही है? बताइए। यदि मैंने एक स्टेटमेंट बोला कि भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन या चुनाव जनता द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से होता है, क्या ये सही है? बताइए। अगर मैंने आपसे कहा कि भारत के राष्ट्रपति का चुनाव जनता द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से होता है तो ये सही है, बिल्कुल होता है। जनता के द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से ही होता है, प्रत्यक्ष नहीं होता। प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष में अंतर होता है, जरा ध्यान से एक बात समझना, ठीक है। आप, आपने किसी व्यक्ति को कोई सामान दिया और उस व्यक्ति ने, आपने उससे कहा कि उसको पास कर दो, तीसरे व्यक्ति को पास कर दो, उसने उसको पास कर दिया। अब दिया तो उस व्यक्ति ने उसको डायरेक्ट, पर अल्टीमेटली आपने दिया था ना वो सामान, तो आ रहा है समझ में कि नहीं? अगर आप इस दूसरे व्यक्ति को नहीं देते तो वो तीसरे को कैसे देता वो सामान? हाँ, आपने पहले आपने स्वयं तीसरे उस व्यक्ति को डायरेक्ट सामान नहीं दिया, लेकिन सामान तो आपने ही दिया था इसको और उसने उसको दिया। इसीलिए हम कहते हैं कि भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन जनता द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से होता है, प्रत्यक्ष नहीं होता। तो इस निर्वाचक मंडल में, इस इलेक्टोरल कॉलेज में कौन-कौन होता है? इसमें होते हैं हमारी संसद के दोनों सदन, दोनों मतलब लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य। अब यहां सदस्य के साथ निर्वाचित बोलना बहुत जरूरी है। लोकसभा राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि आपको पता है कि राज्यसभा में 12 सदस्य निर्वाचित नहीं होते हैं, राज्यसभा में 12 सदस्य मनोनीत होते हैं। और ये ये सब आप पढ़ते होंगे, कला, साहित्य, विज्ञान, समाज सेवा, फलाना फलाना के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान देने वाले, उपलब्धि हासिल करने वाले लोगों को, 12 लोगों को राष्ट्रपति द्वारा क्या किया जाता है, मनोनीत किया जाता है राज्यसभा में। ये 12 लोग इस चुनाव में भाग नहीं लेंगे, मतलब कितने लेंगे, चलिए ये भी बता देता हूं कितने। इस समय राज्यसभा की सदस्य संख्या है 245। इस 245 में से 233 सदस्य चुने जाते हैं, 12 मनोनीत हैं। भाग लेंगे ये, ये नहीं लेंगे। 233 सदस्य जो राज्यसभा में चुनकर आते हैं, जिनका निर्वाचन होता है विधायकों के द्वारा, वो लेंगे भाग राष्ट्रपति के चुनाव में। ये 12 लोग नहीं लेंगे। लोकसभा में इस समय 543 सदस्य हैं और ये सारे के सारे निर्वाचित हैं, तो ये सारे सदस्य भाग लेंगे। यहां पहले मैंने आपको बताया है कि दो एंग्लो इंडियन हुआ करते थे किसी जमाने में, दो सदस्य आंग्ल भारतीय भी होते थे जो राष्ट्रपति मनोनीत करते थे, वो अब खत्म हो गया। तो इस हिसाब से अगर हम लोग थोड़ा सा गणित लगाएं तो राष्ट्रपति के निर्वाचन में कुल कितने लोग भाग लेते हैं? 543 लोकसभा, 233 राज्यसभा। इस हिसाब से सात सौ छिहत्तर, 776 सांसद हैं दोनों सदनों के मिला के। 776 सांसद हैं जो भारत के राष्ट्रपति का, आगे समझ में, ये 776 सांसद भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन करते हैं। Is that clear? अब इसमें संसद के सदस्यों, जिन्हें आप एमपी बोलते हो, क्या बोलते हैं हमारे यहाँ? एमपी, एमपी आ गए, एमपी साहब आ गए, सांसद कहते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट।
एमपी का मतलब मध्य प्रदेश नहीं है, एमपी का मतलब है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, ठीक है। अब इसमें आपके जितने राज्य में विधानसभाएं हैं, वैसे सभी राज्यों में विधानसभाएं, उनके भी निर्वाचित सदस्य आ जाएंगे। तो टोटल हमारे यहाँ 28 राज्य हैं और उन 28 राज्यों की जितने भी विधायक हैं, विधायक को बोलते हैं MLA, member of legislative assembly, सारे विधायक। जैसे मान लीजिए अभी यूपी में इलेक्शन हुआ 403 सीटों पर, तो वो 403 विधायक आ जाएंगे राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डालने। मध्य प्रदेश में 230 विधायक हैं, वो 230 आ जाएंगे। राजस्थान में 200 हैं, वो 200 आ जाएंगे। अभी हरियाणा में, पंजाब में, जहां भी इलेक्शन आपने सब दूर होते रहते हैं, तो सारे राज्यों के सारे विधानसभा के सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। तीसरा होते हैं दिल्ली और पुदुचेरी। दिल्ली पुदुचेरी में भी आपको पता है कि विधानसभा है, एक विधानसभा दिल्ली में भी है, एक विधानसभा पुदुचेरी में भी है। दिल्ली में 70 विधानसभा सीट है, 70 विधायक हैं, पुदुचेरी में 30 है, तो ये भी आ जाएंगे। इन सबको मिला के बनता है एक निर्वाचक मंडल। और ये राष्ट्रपति की, देखो अभी मैं आपको बता रहा हूं कि वोट कौन डालता है, अभी मैंने सिर्फ आपको ये बताया है कि वोट कौन डालेगा, मतदान कौन करेगा, ये लोग करेंगे और कोई नहीं कर सकता। मैं आपको बता दूं, इसके अलावा राज्यों में विधान परिषद भी होती है। आपको पता है 6 राज्यों में भारत में विधान परिषद है, वो 6 विधान परिषद के सदस्य इसमें भाग नहीं लेते, इसमें मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते, विधान परिषद के सदस्य भाग नहीं लेते, ये बात हमेशा ध्यान रखना। ये तो हो गया कि वोट कौन डालेगा, मतदान में भाग कौन लेगा। इस प्रकार संसद के दोनों सदनों के मनोनीत सदस्य, हालांकि अब सिर्फ राज्यसभा में मनोनीत सदस्य का कॉन्सेप्ट है, लोकसभा में मनोनीत सदस्य का कॉन्सेप्ट तो नहीं है। आ गया समझ में? तो पहले, हाँ, जम्मू और कश्मीर भी देखो, जम्मू कश्मीर राज्य ही माना गया इसमें तो, वैसे तो अब वो अलग हो गया मामला। जहां भी विधानसभा होगी ना, चाहे वो जम्मू कश्मीर हो चाहे कहीं भी हो, वो भले ही राज्य हो चाहे केंद्र शासित प्रदेश हो, तो उसके सदस्य तो भाग लेंगे, ठीक है। जम्मू कश्मीर नहीं, मैं सबका बोल रहा हूं, जितने भी केंद्र शासित प्रदेश, आज नहीं भविष्य में भी आप अगर वहां विधानसभा देखेंगे तो वहां के सदस्य भाग लेंगे, इसलिए इसको दिमाग में एकदम क्लियर रखो। अब अभी सिर्फ राज्यसभा में ही मनोनीत सदस्य हैं, तो एक तो राज्यसभा के मनोनीत सदस्य, फिर राज्य विधानसभाओं के मनोनीत सदस्य। अगर राज्य, अब आजकल राज्य विधानसभा में मनोनीत सदस्य भी खत्म हो गए। पहले एक एंग्लो इंडियन, आपको पता है आर्टिकल जानते हैं, कभी आपने आर्टिकल देखा हो तो अनुच्छेद 333 अधिकार देता था राज्यपाल को कि वो एक आंग्ल भारतीय को विधानसभा में मनोनीत करे। जैसे अनुच्छेद 331 राष्ट्रपति को अधिकार देता था दो आंग्ल भारतीय को लोकसभा में मनोनीत करने का। तो ये जो पहले विधानसभा में मनोनीत सदस्य होते थे अब तो है ही नहीं, वो भाग नहीं लेंगे। फिर जिन जिन राज्यों में विधान परिषद है, उच्च सदन है जिन राज्यों में, द्विसदनीय विधायिका है, वो भाग नहीं लेंगे विधान परिषद के सदस्य, निर्वाचित हो चाहे मनोनीत हो, कोई भी हो। दिल्ली और पुदुचेरी विधानसभा के मनोनीत सदस्य, मतलब सारे सदस्य जो राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेते हैं वो सारे शुड बी इलेक्टेड, निर्वाचित होना चाहिए, मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेंगे। अब कई बार क्या होता है कि राष्ट्रपति का चुनाव होता है, उस दौरान किसी राज्य में इलेक्शन आ गया, वहां की विधानसभा भंग हो गई। एग्जाम्पल के तौर पर समझोगे तो ये लाइन समझ में आ जाएगी, पैराग्राफ पढ़ोगे तो घूम जाओगे। एक एग्जाम्पल समझो कि भारत के राष्ट्रपति का चुनाव है जून में, ठीक है, और मई में किसी राज्य की विधानसभा भंग हो गई क्योंकि वहां चुनाव आने वाले हैं, तो क्या उस राज्य की विधानसभा के सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेंगे? बताइए। यदि किसी राज्य की विधानसभा भंग हो गई या विघटन हो गया तो उस राज्य की विधानसभा के सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं। अब ये बात पे आप बोल नहीं सकते कि हमें तो मौका ही नहीं मिला वोट डालने का, हमारे राज्य से तो किसी ने वोट ही नहीं डाला। कोई बात नहीं, सिर्फ उन्हीं राज्यों की विधानसभा के सदस्य वोट डालेंगे जिन राज्यों की, समझ रहे हो, विधानसभाएं जीवित हैं, जहां राष्ट्रपति शासन है, जिन राज्यों की विधानसभाएं भंग हो चुकी हैं, जहां चुनाव चल रहे हैं, ऐसे राज्यों की विधानसभाएं राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेती। ओके, इज दैट क्लियर? तो राष्ट्रपति के निर्वाचन में विघटित विधानसभा के सदस्य मतदान नहीं कर सकते, ऐसी स्थिति में भी जबकि विघटित सभा का चुनाव राष्ट्रपति के निर्वाचन से पूर्व न हो। तो ये मैंने आपको समझा ही दिया, सीधे शब्दों में मैंने आपको बता दिया कि ऐसे में वो भाग नहीं लेंगे, बस खत्म हो गई बात। अब संविधान में ये प्रावधान है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में विभिन्न राज्यों का प्रतिनिधित्व समान रूप से हो, साथ ही राज्यों और संघ के मध्य भी समानता। अब ये समानता कैसे आएगी? समानता कैसे आएगी? भारत में तो 28 राज्य हैं। समानता आती है जनसंख्या के आधार पर, मतलब आपके राज्य में जितनी जनसंख्या है उस हिसाब से आपको एडवांटेज मिलेगा। लेकिन हाँ, एक बात का ध्यान रखना, ये सब कुछ जनसंख्या पर निर्भर करता है, इसलिए जिस राज्य की जनसंख्या जितनी होगी उस राज्य के विधायक के मत की मूल्य या वैल्यू उतनी ज्यादा होगी, उतना अधिक होगा।
इसको आपको ऐसे समझाऊं मैं, जैसे मैंने आपसे कहा, जरा ध्यान से समझोगे तो सब समझ में आ जाएगा। यूपी में कितनी विधानसभा सीट है आप मुझे बताइए। यूपी में 403 विधानसभा सीट है, ठीक है। मध्य प्रदेश में कितनी है? मध्य प्रदेश में 230 है। अब जरा ध्यान से समझो, यूपी के 403 विधायक जो वोट डाल रहे हैं कितने लोगों के पीछे, मतलब कितने लोगों का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं? यूपी के 403 विधायकों ने वोट डाला, मतलब यूपी की 22 करोड़ जनसंख्या ने वोट डाल दिया, लगभग 22 करोड़ जनसंख्या है। हालांकि ये जनसंख्या 71 की गणना पर है, पर हमें एग्जाम्पल से समझना है। 403 लोगों ने वोट डाला, मतलब 22 करोड़ ने डाल दिया। मध्य प्रदेश के 230 विधायकों ने वोट डाला, मतलब मध्य प्रदेश की आठ सवा आठ करोड़ जनसंख्या ने वोट डाल दिया। आ गया समझ में? अब आप खुद समझ जाओ, 22 करोड़ का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं तो ज्यादा वैल्यू होनी चाहिए, 8-9 करोड़ का कर रहे हैं तो वैल्यू थोड़ी कम होगी। बस यही वैल्यू पर आधारित होता है ये पूरा के पूरा मतदान। आ गया मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? आपके पास 1 लाख रुपए और सामने वाले के पास 1 करोड़ रुपए है, ठीक है। 10% वो दे रहा है, 10% आप दे रहे हो, तो आपने 10% कितना दिया? 1 लाख का 10% होता है 10,000 रुपए, और उसने 1 करोड़ का 10% दिया तो उसका हो गया 10 लाख रुपए। अब दे तो दोनों 10% ही रहे हैं ना, पर देखो उसका 10% 10 लाख है और आपका 10% कितना है? 10,000। फर्क पड़ गया ना। फर्क इसलिए पड़ गया है क्योंकि जनसंख्या यूपी की बहुत ज्यादा होगी और छोटे राज्यों में जनसंख्या कम है तो वहां के विधायकों के मत का मूल्य कम हो जाएगा। Is that clear? अब जैसे आपने देखा कि ये विधायकों के मत का मूल्य, इन सबको जोड़ दिया जाएगा आगे जाके और सांसद के मत का मूल्य निकलेगा। समझाऊंगा मैं आपको, थोड़ा सा रुकिए बिहाल, सब समझ में आएगा। इसे प्राप्त कैसे किया जाता है? जैसे हमने देखा, आप इसको ऐसे समझना, आपको सब समझ में आ जाएगा कि मान लीजिए कि आप किसी राज्य के विधायक हैं, मान लेते थोड़ी देर के लिए अच्छा लगेगा आपको भी, बढ़िया फील होगा, है ना, क्योंकि अभी तो संघर्ष चल रहा है जीवन में, अचानक से आप विधायक बन गए। अब आप किसी राज्य के विधायक हैं तो वोट तो डालेंगे राष्ट्रपति के चुनाव में। अब आपको क्वेश्चन ये होगा कि मेरे मत का मूल्य क्या है, मेरे मत की वैल्यू क्या है, कि भाई साहब इस फलाना व्यक्ति ने राष्ट्रपति को वोट दिया है तो क्या वैल्यू होगी इसके मत की। ये मूल्य निकालना पड़ेगा। कैसे निकलेगा? ये मूल्य निकलेगा आपके राज्य की जनसंख्या से, ठीक है। कैसे निकलेगा? ये मूल्य आपके राज्य की जनसंख्या से निकलेगा।
राज्य विधानसभाओं तथा संसद के प्रत्येक सदस्य के जो मत हैं उनकी संख्या कैसे निर्धारित की जाती है, सबसे ज्यादा दिक्कत यही आती समझने बच्चों को। प्रत्येक विधानसभा के निर्वाचित सदस्य के मतों की संख्या उस राज्य की जनसंख्या को उस पर उस राज्य की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य और एक हजार के गुणनफल से प्राप्त संख्या द्वारा भाग देने पर प्राप्त होती है। ऐसे समझोगे तो नहीं आएगा, यहां फॉर्मूले से समझो। ये देखो, ये ये देखो, अब आप एक विधायक हैं, आप एक एमएलए हैं, आपके मत का मूल्य कैसे निकलेगा राष्ट्रपति के चुनाव में? तो क्या होगा, आपके राज्य की कुल जनसंख्या कितनी है? मान लीजिए आपके राज्य की कुल जनसंख्या है एक करोड़, मान लेते हैं एक करोड़ जनसंख्या है आपके राज्य की कुल, और आपके राज्य में विधानसभा में सीटें कितनी हैं, आपके राज्य में कुल कितने विधायक हैं? तो हमारे राज्य में कुल जो है सौ विधायक है, सौ विधायक है टोटल। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें भाग देना पड़ेगा सौ से, ठीक है। सौ से भाग दीजिए, कितना आएगा? एक करोड़ में अगर आप सौ से भाग देंगे तो आपका आ जाएगा एक लाख रुपया, एक लाख आ जाएगा। और एक लाख में एक हजार से और भाग दीजिए, यहां से एक हजार और है इसमें नीचे फॉर्मूले के हिसाब से, ये तीन जीरो कट गई, तो एक विधायक के मत का मूल्य आ गया सौ। ऐसे निकलेगा। आपको हो सकता है कि गणित से, मैथ्स से थोड़ी सी एलर्जी हो, कई सारे बच्चों को ना मैथ्स बिल्कुल पसंद नहीं आता, उनको गणित देख के लगता है कि ये तो आएगा ही नहीं, ऐसी धारणा बनी हुई कि ये हमारे समझ में नहीं आएगा, या उन्हें नफरत होती थी कई बार, उन्हें लगता है कि ये ये मैथ्स बनाया किसने, अगर एक बार मेरे सामने आ जाए जिसने गणित बनाया था तो मैं उसको जो है ऐसा सबक सिखाऊंगा, क्योंकि उसको गणित से नफरत है, उसको बिल्कुल पसंद नहीं गणित। बचपन से ही नंबर कम आते हैं गणित में, एक तो कुछ समझ में नहीं आता कैलकुलेशन का माजरा। फिर भी यहां मैं आपको बहुत सीधा सिंपल सा एक माजरा बता रहा हूं। अब समझो, टोटल दस चॉकलेट है और दस चॉकलेट है और खाने वाले लोग जो है वो कितने हैं, खाने वाले लोग जो है वो पांच हैं। तो अब आप एक व्यक्ति के हिस्से में कितनी चॉकलेट आएगी समझो, एक व्यक्ति के हिस्से में दो दो चॉकलेट आएगी, आई। वैसा ही माजरा है। राज्य की कुल जनसंख्या कितनी है, आप पहले तो क्या करना, अगर आपको निकालना हो, बहुत बढ़िया आपको ऑप्शन बताता हूं। पहले आप ये पता करना कि आपके राज्य की उन्नीस सौ इकहत्तर में जनसंख्या क्या थी। उन्नीस सौ इकहत्तर बड़े आराम से पता चल जाएगा, बहुत आराम से नेट पे सर्च कर लेना। उन्नीस सौ इकहत्तर में हमारे राज्य की जनसंख्या कितनी थी, एक काम ये करना। दूसरा काम ये करना कि आपके राज्य की विधानसभा सीटें कितनी हैं, ये भी आपको पता ही होगा। मैंने कहा यूपी वालों को तो पता ही है चार सौ तीन।
मध्य प्रदेश में 230, राजस्थान में 200, ऐसी आपको सबकी पता होगी। अब आपको क्या करना है, आपकी राज्य की विधानसभा सीट टोटल एमएलए कितने हैं आपके, इसको डिवाइड करना और इसमें एक बटा एक हजार और कर देना, बस, या तो एक हजार को इसमें गुणा कर देना और फिर सीधा भाग दे देना। आप में से कोई भी व्यक्ति बड़े आराम से अपने राज्य के एक विधायक के मत का मूल्य घर में ही निकाल सकता है। निकाल लोगे बड़े आराम से, आप घर बैठे निकाल सकते हो। इतना कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है कि सर समझ में ही नहीं आता कि ये चक्कर क्या है। बस 1971 की, 1971 की पॉपुलेशन लेना, आपके राज्य की जनसंख्या कितनी थी, 2011 की मत लेना। 1971 की जनसंख्या में आपके राज्य की टोटल विधानसभा सीटों से 1000 का गुणा करके भाग दे देना, तो ऑटोमेटिकली आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अरे आराम से निकल जाएगा, बल्कि निकालना एक बार करके देखना। जब आप ये करके देख लोगे ना एक बार और फाइनली कोई वैल्यू निकाल लोगे तो जिंदगी भर ही आपके दिमाग से निकलेगा नहीं, उसके बाद भूलोगे थोड़ी आप कि हमने खुद ने निकाल के देखी थी वैल्यू क्या आई थी। अब मैं आपको एग्जाम्पल दे देता हूं, आपको खुद आ जाएगा। चलो एग्जाम्पल ले, एग्जाम्पल मान लेते हैं कि आपके राज्य की जनसंख्या 1971 में, ठीक है, कितनी थी, एक लाख मान लेते हैं, एक लाख जनसंख्या थी आपके राज्य की 1971 में। आपके राज्य की कुल विधानसभा सीटें कितनी है, तो आपके राज्य की कुल विधानसभा सीटें हैं 100। अब इसमें एक हजार का गुणा कर लेना, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दस हजार। दस हजार में इसे डिवाइड कर देना, तो ये आपकी वैल्यू आ गई, एक विधायक का मत का मूल्य आ गया दस, खत्म हो जाएगा, दस आएगा दस। मैं आपको मैथ्स नहीं पढ़ा रहा हूं, मैं आपको पॉलिटी ही पढ़ा रहा हूं, बस आपको बता रहा हूं कि विधायक के मत का मूल्य कैसे निकलता है। तो ये दस आ गया, बस ऐसे निकाल लेना आप आराम से। अब सांसद का कैसे निकलेगा, एक संसद का जो सदस्य होता है, आपने देखा होगा कि अगर हम देखें कि यूपी में टोटल 403 विधायक हैं, कितने हैं, और लोकसभा सांसद कितने हैं, 80, है ना, 80 लोकसभा सांसद हैं। तो ये 403 के बराबर ये 80 है। तो इस हिसाब से आप देखोगे कि जितना ये 403 का वैल्यू आएगा उसमें आप 80 का वैल्यू भी बड़े आराम से निकाल सकते हो। ठीक है, आप देखोगे कि जितने भी पूरे भारत में राज्य हैं उन सभी के विधायकों के मतों को टोटल कर लिया जाएगा, और भारत में कितने सांसद हैं, जैसे मान लीजिए कि टोटल 10 करोड़ आया, ठीक है, दस करोड़ आ गया टोटल विधायकों के मतों का मूल्य। कुल निर्वाचित सांसद है सात सौ छिहत्तर, लोकसभा राज्यसभा के दोनों डिवाइड कर दो, ऐसे निकलेगा एक सांसद के मत का मूल्य। दस नहीं, दस आएगा, दस, एक नहीं आएगा, दस आएगा। देखो मैं आपको फिर बताता हूं, एक लाख और हमने डिवाइड किया उसमें सौ से, और उसमें एक हजार का और इंटू कर दो तो एक दो तीन चार पांच, अरे एक आ गया, एक आएगा, दस नहीं आएगा। आप लोगों ने मुझे गलत क्यों बताया? एक आएगा, एक, ये पांच जीरो से पांच जीरो कट जाएगा और ये एक आ जाएगा, तो एक विधायक के मत का मूल्य हो जाएगा एक। ठीक है, मैंने आपको टोटल सौ का बता दिया था। अरे अभी आपका जो मेन कॉन्सेप्ट है ना वो समझना है कि हमें कैसे निकालना है, बस वैल्यू पे मत जाइए, वो तो एग्जाम्पल था। एक आएगा, दस नहीं आएगा, हमने एक लाख लिया था तो एक ही आएगा। ठीक है, अब आप निकाल लेना, आराम से आप निकाल लेना अपने अपने राज्य का। अब संसद के सदस्य का कैसे निकलेगा? तो मैंने आपसे कहा कि सभी राज्यों के जो विधायक हैं उनके मतों का मूल्य का टोटल कर लेंगे और संसद के कुल निर्वाचित सदस्यों की संख्या से भाग दे देंगे। ये देखो फॉर्मूला कुछ ऐसा है, एक संसद सदस्य के मत का मूल्य, अभी मेरा ध्यान कैलकुलेशन पे नहीं, आपको समझाने पर है, इसलिए वो दस हो गया, लेकिन एक होगा एग्जैक्टली, अब उसको छोड़ो ये। अब जरा ध्यान से देखो, एक संसद के सदस्य का, जैसे मान लीजिए कि आपके यहाँ पर कोई सांसद भी होगा एक विधायक के साथ, तो आपके संसद के उस सदस्य के मत का मूल्य कितना होगा, तो कैसे निकलेगा? सारे राज्यों के विधायकों के मतों को टोटल कर लेंगे और संसद के निर्वाचित सदस्यों से सात सौ छिहत्तर से भाग दे देंगे, और जो भी आएगा वो एक सांसद के मत की वैल्यू हो जाएगी। ओके, ऐसे काउंट किया जाता है भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन में वैल्यू को, चाहे वो विधायक हो चाहे वो सांसद हो। चलिए आगे चलते हैं।
अब ये चुनाव कैसे होता है? ये चुनाव होता है आनुपातिक प्रतिनिधित्व के अनुसार, एकल संक्रमणीय और गुप्त मतदान के द्वारा। इसका मतलब यह है कि जिस पार्टी के, जिस दल के जितने विधायक होंगे, जितने सांसद होंगे, उस अनुपात में उसके कैंडिडेट को वोट मिल जाएंगे। सीधी सी बात है, ठीक है, सीधी सी बात है कि जिस पार्टी के जितने भी, आप तो अपनी पार्टी वाले को ही वोट दोगे, तो जिस पार्टी के जितने विधायक या सांसद होंगे उस अनुपात में उनके समर्थित उम्मीदवार को वोट मिल जाएंगे। और इसमें आपको यह समझना है कि यह मतदान गुप्त मतदान के द्वारा होता है। गुप्त मतदान मतलब कि आप किसी को पता नहीं चलेगा कि आपने किसको वोट दिया नहीं दिया, एकदम से पूरा क्लियर नहीं होगा, ठीक है, गुप्त मतदान के द्वारा होता है। और एकल संक्रमणीय में मैं आपको बताऊंगा क्या होता है। एकल संक्रमणीय हम लोग अभी देखेंगे। अब कोई उम्मीदवार कब जीतेगा? राष्ट्रपति के निर्वाचन में कोई भी उम्मीदवार कब जीतेगा? तो यहां देखो, किसी भी उम्मीदवार को राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचित होने के लिए मतों का एक निश्चित भाग प्राप्त करना जरूरी है। निश्चित भाग मतलब मैं आपको बता देता हूं 51% चाहिए उसको कम से कम, ठीक है। जब तक उसको आधे से ज्यादा वोट नहीं मिलेंगे तब तक कोई उम्मीदवार विजेता घोषित नहीं होता। अब आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ क्या होता है, हमारे यहाँ एक विधायक का चुनाव होता है, विधानसभा के चुनाव में वोट डाला कभी? अभी यूपी वालों ने तो डाला ही होगा, यूपी में, पंजाब में, उत्तराखंड में, मणिपुर में, है ना, गोवा में भी इलेक्शन हुए। तो आप वोट डालने जाते हो तो क्या होता है, जिस कैंडिडेट को सबसे ज्यादा वोट मिलता है वो विजेता होता है। अगर मान लीजिए 10 लोग खड़े हैं और उन 10 लोगों में से सबसे ज्यादा वोट जो लाएगा वो विजेता होगा। इसको बोलते हैं first past the post system. इस सिस्टम में क्या होता है, first past the post system में यह होता है कि कम से कम कितने लाना ये फिक्स नहीं है, बस सबसे ज्यादा लाने वाला, जो सबसे ज्यादा लाएगा वो विजेता होगा। इसको आप रेस की तरह देखते हो। रेस, कभी रेस में भाग लिया है किसी एथलेटिक्स में या इस तरह देखा तो होगा। अब आपने देखा होगा कि 100 मीटर की रेस है, ऐसे 10-12 लोग लाइन से खड़े हुए और वो रेस में दौड़ने वाले हैं। अब क्या होगा, अब जैसे ही इशारा होगा, जैसे ही उन्हें दौड़ने के लिए कहा जाएगा, वो सारे दौड़ना शुरू करेंगे और जो सबसे पहले उस लाइन को क्रॉस करेगा, 100 मीटर, 200 मीटर, 500 मीटर जो भी है, जैसे ही सबसे पहले कोई उस लाइन को क्रॉस करेगा वो विजेता होगा, वो जीत जाएगा। क्या उसमें ऐसा कोई प्रोविजन होता है कि इतने टाइम में रेस पूरी करनी पड़ेगी?
चाहे आपने एक घंटे में उस रेस को पूरा किया हो, पर सबसे पहले आपको करना, कोई जो करेगा वो विजेता होगा। वहां पर मिनिमम का कोई मैटर नहीं है, सबसे पहले उस लाइन को क्रॉस करने वाला विजेता है। ठीक है। राष्ट्रपति के चुनाव में ऐसा नहीं होता। राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष प्रणाली से होता है, एकल संक्रमणीय मत से होता है, अनुपातिक पद्धति से होता है। इसमें ऐसा होगा कि आप रेस में मान लीजिए जो लोग दौड़ रहे हैं तो वो पहले से टाइम एक प्रकार का फिक्स कर देंगे कि इतने टाइम से अगर आपने ज्यादा लिया तो आप विजेता नहीं माने जाएंगे, भले ही आप पहली बार पहले आप जाओ। वैसे ही वोट फिक्स कर दिए हैं कि एक निश्चित अनुपात में आपको मत चाहिए, जब तक आपको वो मिनिमम वोट नहीं मिलेंगे तब तक कोई विजेता नहीं होगा, कोई भी। ठीक है, अब इसको यहां से देखो, ये कैसे निकाला जाता है, एक फॉर्मूला है। देखो ये फॉर्मूला यहां पर ऐसे निकलेगा, कुल वैध मत जितने होंगे, जैसे मान लीजिए कि कुल वैध मत है सौ, अब सौ में दो से डिवाइड करो, मान लो दो कैंडिडेट है तो कितना हो गया पचास, और एक और जोड़ दो तो इक्यावन। जब तक वो इक्यावन प्रतिशत वोट नहीं लाएगा, आधे से ज्यादा, तब तक वो विजेता नहीं होगा। ठीक है, जब तक इक्यावन प्रतिशत वोट नहीं आएगा किसी को तब तक वो विजेता नहीं होगा। एक ही उम्मीदवार जो है राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित होता है और इस फॉर्मूले से ही निकाला जाता है। अब आप वोट को देखो, समझो कैसे होता है, वोट कैसे डालते हैं। क्या कोई ईवीएम मशीन होती है? क्या भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन ईवीएम से होता है? मैं आपको बता दूं कि ईवीएम से राष्ट्रपति का चुनाव नहीं होता। ईवीएम से सारे चुनाव वही होते हैं जो डायरेक्ट होते हैं, फर्स्ट पास द पोस्ट वाले। आप गए, आपने देखा कि वहां पर बढ़िया रंग बिरंगे अलग अलग चुनाव चिन्ह दिखाई दे रहे हैं, दस बारह पंद्रह जितने भी हैं, और उनमें से आपने देखा कि जो सबसे पसंदीदा कैंडिडेट था, आप किसी को भी वोट दे सकते हैं, और जो आपके पसंदीदा था उसके सामने आपने बटन दबाया और आपका वोट हो गया, आपका मत हो गया कि आपने अपना मत किसको दिया, आपने किसको चुना। ऐसा हर व्यक्ति जाता है, ईवीएम के सामने बटन दबाता है और उसकी वोट हो जाता है। राष्ट्रपति के चुनाव में ईवीएम नहीं चलती। क्या होता है वहां? होता है बैलेट पेपर, एक मत पत्र दिया जाएगा, एक मत पत्र मिलेगा, और उस मत पत्र में जानते हैं क्या होगा? उस मत मत पत्र में जितने भी कैंडिडेट होंगे, जितने भी दो चार पांच दस जितने भी खड़े, सबके नाम होंगे। आपको क्या करना पड़ेगा मालूम है? आपको उन सबको वोट डालना पड़ेगा।
अरे सबको कैसे वोट डाल सकते हैं? आपको क्योंकि ईवीएम की आदत है, एक को वोट डालने की आदत है, तो मतपत्र में सबको वोट कैसे डालेंगे? सबको वोट डालेंगे वरीयता में, मतलब इनमें से सबसे पहली पसंद कौन है मेरी? ये वाली। अगर ये नहीं हो तो ये वाली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, ऐसे होगा। आ गया समझ में? जैसे आपके घर वालों ने आपको दस फोटो दिखाए शादी के लिए, अब भाई आपको इसमें से किसी एक को पसंद करना है, तो कैसे करेंगे? आपको सभी अच्छे लग रहे हैं, दस के दस पसंद है आप, लेकिन दस से शादी तो नहीं कर सकते, तो आप क्या करेंगे? आप उन दस में से सबसे पहली वरीयता बताएंगे अपनी कि ये मेरी पहली वरीयता है, इससे मेरी शादी करा दो। अब घर वालों ने कहा ठीक है, पर उस सामने वाले व्यक्ति ने आपको रिजेक्ट कर दिया, उसे आप पसंद नहीं आए, तो वो पहली वरीयता खत्म। अब वो तो गया ऑप्शन, दूसरे ऑप्शन को बताओ, तो दूसरा ऑप्शन ये, इससे करा दो। अब ठीक है इससे करा देते हैं, उससे कुंडली नहीं मिली, हमारे कुंडली वुंडली भी मिलाई जाती, दूसरे से कुंडली नहीं मिली आपकी, आपके और उसकी कुंडली में कोई दोष आ गया, ठीक है, तो घर वालों ने कहा कि नहीं इससे नहीं करेंगे तुम्हारी शादी, इसमें तुम्हारी कुंडली में दोष है। अब आपके दस में से दो ऑप्शन जा चुके हैं, अब ये जो आठ बचे हैं इसमें से फिर तीसरा ऑप्शन बताओ, ये रहा तीसरा ऑप्शन, इससे करवा दो। तो तीसरे ऑप्शन की तरफ से पता चला कि यहां से जो है आपकी टर्म्स एंड कंडीशंस मैच नहीं हो रही है, ठीक है, उनकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं जो आपको आपके घर वालों को नहीं स्वीकार, एक्सेप्ट नहीं कर रहे वो, है ना। तो ऐसे करके आप फाइनली किसी एक ऑप्शन तक जाते हो ना। अब राष्ट्रपति के निर्वाचन में ऐसा ही होता है। मान लीजिए कि मुझे कोई कैंडिडेट पसंद है कि हाँ ये भारत का राष्ट्रपति बनना चाहिए, मैंने उसको पहली वरीयता दी, पर मेरी पसंद दूसरों को पसंद नहीं आई, वो नहीं बना, तो क्या होगा? तो मैं अपनी दूसरी वरीयता दूंगा कि ये नहीं बन जाए तो इसको बना देना, ये भी ना बने तो इसको बना देना। ऐसे जो व्यक्ति वहां वोट डालता है उसको मतपत्र में अपनी सारी प्रायोरिटी को, अब ऐसा आप भी करोगे, आप भले ही कभी राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डालो या ना डालो, पर ऐसा आप करोगे तो सही। कब करोगे जानते हो? जब आपका प्रीलिम्स निकल जाएगा। जब यूपीएससी का प्रीलिम्स निकल जाएगा, कई लोगों का पहले निकला होगा तो उन्होंने डीएएफ भरा होगा, एक डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म भरना पड़ता है मेंस के लिए, और उसमें आपको क्या करना पड़ता है, उसमें आपको जितनी भी यूपीएससी की एग्जाम के बाद आपको जो सर्विसेज मिलती है, आगे समझ में? उन सारी सर्विसेज में आपको अपनी प्रेफरेंस बतानी पड़ेगी कि मेरी प्रायोरिटी क्या है। अब मान लीजिए कि आप आईएएस चाहते हो कि मुझे आईएएस बनाया जाए, हर कोई व्यक्ति आईएएस आईपीएस बनना चाहता है, नंबर जो है सबसे खराब आए, मतलब आप खाली सिलेक्ट हुए हो बस, आपके नंबर सबसे कम है उस एग्जाम में जितने भी लोग सिलेक्ट हुए। अब आप आईएएस कैसे बन जाओगे? लेकिन सिलेक्ट हुए तो कुछ तो मिलेगा, तो भाई आप दूसरा कुछ पसंद करेंगे, वो नहीं मिलेगा तो तीसरा, चौथा, पांचवा, आखिर में आपको कोई सी न कोई सी सर्विस तो मिल ही जाएगी। आ रही मेरी बात समझ में? इस बात को जरा ध्यान से समझना, मजाक में मत लेना। मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि कई बच्चों को लगता है कि हमें upsc देना है और हमें आईएएस बनना है, लेकिन उन्हें पता नहीं होता एक्चुअल में क्या आईएएस बनने के लिए क्या करना पड़ता है। उन्हें लगता है कि बस upsc में सिलेक्शन, जैसे ही प्री निकला, मेंस निकला, इंटरव्यू दिया और हमारा सिलेक्शन हुआ, हम आईएएस बन जाएंगे। अगर आपने ये लक्ष्य रखा है कि आपको आईएएस ही बनना है तो कोशिश करिएगा कि आप उस रैंक में ऊपर आए। आपको सिर्फ सिलेक्शन से काम नहीं चलेगा, आपको अच्छी रैंक भी चाहिए। खाली सिलेक्शन से अगर आपको लग रहा है कि आईएएस बन जाता है व्यक्ति upsc में, ऐसा नहीं होता। आपको अच्छी रैंक लानी पड़ेगी अगर आप चाहते हैं कि वास्तव में मनपसंद कैडर में मनपसंद सर्विस मिल जाए, तो उसके लिए आपको टॉप 50 में, मतलब ये लड़ाई सिर्फ सिलेक्शन की नहीं, ये लड़ाई टॉप करने की। आई मेरी बात समझ में? गलतफहमी में मत रहना कि सिलेक्शन से सब हो जाएगा, ये लड़ाई टॉप करने की भी है। टॉपर बनोगे, रैंक अच्छी होगी, 20, 30, 40, 50 ऑल इंडिया, तो मनपसंद की चीज मिलेगी, नहीं तो सिलेक्शन के बाद भी खाली हाथ ही रह जाना है। आ गया समझ में? यदि आप मान लीजिए कि 700, 800, 900 इधर कहीं है, तो फिर जो मिलेगा मजा नहीं आएगा आपको। सिलेक्शन तो होगा, आपका नाम भी हो जाएगा कि upsc क्रैक किया, upsc में सिलेक्शन हुआ, लेकिन कोई नहीं पहचानेगा। जो आपने मेहनत की है ना, उसमें थोड़ी सी कमी की वजह से बस थोड़ा बहुत अंतर होता है, ज्यादा नहीं होता। सिलेक्शन होने वाले लगभग लगभग सब एक ही जैसे होते हैं, बस अंतर उनकी थोड़ी सी नंबर्स थोड़े से ऊपर नीचे हो जाते हैं। तो कोशिश ये करनी है कि सिर्फ सिलेक्शन नहीं, ऊपर के रैंक में सिलेक्शन हो तो मिलेगा आपको वो चीज। यहां वैसा ही मामला है, मतदाता को मतदान करते समय उम्मीदवारों के नाम के आगे 1 2 3 4 वरीयता अंकित करनी होती है। इस प्रकार मतदाता उम्मीदवारों की उतनी वरीयता दे सकता है जितने उम्मीदवार हैं। अब 10 है तो दसों को वरीयता देनी पड़ेगी, 15 है तो 15 को। समझ गए?
ऐसे होता है भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन। अब क्या होगा, प्रथम चरण में प्रथम वरीयता के मतों की गणना होती है। अब यहां से शुरुआत होती गणना की, कैलकुलेशन बड़ी जटिल है यहां पर। मान लीजिए दस लोग हैं तो सबका देखा जाएगा कि किसको कितनी पहली प्रायोरिटी, कितने लोगों को कितने लोगों ने पहली प्रायोरिटी दी है। मान लीजिए कि कोई कैंडिडेट है ए, इसको पंद्रह लोगों ने पहली प्रायोरिटी दी। मान लीजिए कैंडिडेट बी, इसको दो सौ लोगों ने पहली प्रायोरिटी दी। कैंडिडेट सी, इसको चार सौ लोगों ने पहली प्रायोरिटी दी। तो ऐसे सारे उम्मीदवारों की पहली प्रायोरिटी की पहली वरीयता की गणना होती है। आगे समझ में? तो पहले चरण में पहली वरीयता के मतों की गणना होती, सिर्फ पहली वरीयता, सबकी पहली प्रायोरिटी की गणना होगी किसको कितनी मिली। और अगर किसी उम्मीदवार को जितना चाहिए मिनिमम उतना मिल गया तो वो विजेता, मतलब राष्ट्रपति का चुनाव हो गया, राष्ट्रपति चुन लिया गया। लेकिन अगर मान लो कि पहली प्रायोरिटी के बाद किसी को भी मिनिमम नहीं मिला, पहली प्रायोरिटी के बाद भी किसी को मिनिमम जो है वो नहीं मिला, तो क्या करेंगे बताइए? आपने सोचा कि पार्टी करते हैं और आप पांच लोग हैं, तो पांचों लोगों ने सोचा कि आपस में कंट्रीब्यूट करते हैं, कॉन्ट्री करते हैं और पार्टी करते हैं। तो आपके पास पैसा कहाँ होता है? नॉर्मली जेब में होता है ना। तो सबने अपनी अपनी जेब से पैसा निकाला और जेब से पैसा निकाला तो किसी ने सौ दिया, किसी ने दो सौ दिया, किसी ने पांच सौ दिया, किसी ने छह सौ दिया। अब सभी के पैसे जोड़ने के बाद भी पार्टी जितने पैसे नहीं हो रहे, तो क्या करेंगे? कहीं बाहर से मैनेज करेंगे ना, कहीं और से लाएंगे आप, फिर अपने अकाउंट से निकालेंगे या आप किसी दोस्त से मांगेंगे या मम्मी पापा से मांगेंगे, कहीं से भी पैसा लाएंगे, लेकिन पैसा लाएंगे क्योंकि मिनिमम उतना तो होना चाहिए। तो अगर पहली वरीयता के बाद किसी को निर्वाचन में मान लीजिए कि कोई निर्वाचित नहीं हुआ, कोई भी चुनाव नहीं जीता, तो फिर दूसरी वरीयता के आगे फिर दूसरे चरण में बढ़ा जाएगा और जो सबसे कम, ठीक है, सबसे कम जो नीचे पायदान पे जिन्हें सबसे कम पहली वरीयता मिली उनके जो मत है वो ऊपर वालों में बांट दिए जाते हैं। ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, बस इतना याद रखना है कि प्रथम वरीयता में जिसको सबसे कम वरीयता मिली है, है ना, उस उम्मीदवार के मतों को रद्द कर दिया जाता है क्योंकि वो तो वैसे भी नहीं जीत सकता अब, और उसके द्वितीय वरीयता के जो मत है वो अन्य उम्मीदवारों के मतों में ट्रांसफर कर दिए जाते हैं। अब वो सबसे नीचे वाला तो गया और उसके जो दूसरी प्रायोरिटी के मत थे वो सारे बांट दिए जाएंगे दूसरे ऊपर वाले कैंडिडेट में। और ऐसा तब तक किया जाता है जब तक कि किसी एक को, ये प्रक्रिया तब तक चलती है जब तक कोई उम्मीदवार निर्धारित मत प्राप्त नहीं कर लेता, मिनिमम तक नहीं आ जाता।
ठीक है, आ गया समझ में? ऐसा होगा। राष्ट्रपति चुनाव से संबंधित सभी विवादों की जांच और फैसले सुप्रीम कोर्ट में होते हैं। एक बात का ध्यान रखना, जितने भी राष्ट्रपति चुनाव से जुड़े हुए निर्णय हैं, विवाद हैं, ये सारे सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं और उसका फैसला अंतिम होता है। इस मामले में आप एक बात बोल सकते हो, इस मामले में आप एक बात बोल सकते हो और वो ये कि सुप्रीम कोर्ट का ये मूल क्षेत्राधिकार है, ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है। जैसे केंद्र और राज्यों के विवाद, दो राज्यों के बीच होने वाले विवाद, इस तरह के विवाद सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं। कोई उच्च न्यायालय, कोई हाई कोर्ट, कोई न्यायालय उसमें सुनवाई नहीं कर सकता। वैसे ही भारत के राष्ट्रपति के चुनाव से जुड़े हुए जितने विवाद हैं वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के पास जाते हैं। क्या हाई कोर्ट सुनवाई कर सकता है कोई? नहीं। आ गया समझ में? राष्ट्रपति के निर्वाचन से जुड़े हुए विवादों के मामले में सिर्फ सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करेगा और कोई कोर्ट को सुनवाई करने का अधिकार नहीं है। ठीक है, अब कई बार लोग ये कह सकते हैं कि राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में कुछ पद खाली थे, जैसे कोई विधानसभा भंग हो गई थी या किसी विधानसभा के कुछ सदस्यों ने इस्तीफा दे दिया था, तो इसलिए राष्ट्रपति का निर्वाचन अमान्य होना चाहिए क्योंकि कई लोगों को वोट डालने का मौका ही नहीं मिला। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। अगर निर्वाचक मंडल में किसी सदस्य का पद खाली है तो राष्ट्रपति चुनाव को चुनौती नहीं दी जा सकती कि इन लोगों को तो मौका ही नहीं मिला वोट डालने का। यदि उच्चतम न्यायालय द्वारा किसी व्यक्ति की राष्ट्रपति के रूप में नियुक्ति को अवैध घोषित किया जाता है तो सुप्रीम कोर्ट की घोषणा से पूर्व उसके द्वारा किए गए कार्य अवैध नहीं माने जाएंगे। एक और पॉइंट समझो, मान लो कि राष्ट्रपति का चुनाव हो गया, उन्होंने पद संभाल लिया, काम भी शुरू कर दिया। अब ऐसे में किसी ने उनके चुनाव को चैलेंज किया कि ये चुनाव गलत तरीके से हुआ है और ये गलत तरीके से राष्ट्रपति बने हैं, और सुप्रीम कोर्ट ने सही माना इस बात को, उन्होंने उनका चुनाव रद्द कर दिया कि ये राष्ट्रपति गलत है और इन्होंने जो है गलत तरीके से चुनाव जीता था, इसलिए ये भारत के राष्ट्रपति अब नहीं रहेंगे। तो इतने समय तक, दो चार छह महीने तक जो उन्होंने काम किए थे उसका क्या होगा? वो काम अवैध नहीं माने जाते। ठीक है, राष्ट्रपति के द्वारा अगर उनका चुनाव रद्द भी हो जाता है तो उनके द्वारा किए गए काम अवैध नहीं माने जाएंगे और वो सारे जो है काम वैध ही होंगे, प्रभावी रहेंगे।
अब एक बहुत बड़ी बहस थी हमारे संविधान सभा में। मुझे एक बात समझ में ये नहीं आती कि बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर मैराथन session लो, तीन घंटे पढ़ाओ, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे की क्लास, एक घंटे में सांस फूलने लग जाती है बच्चों की, है ना। मतलब मैं यहाँ पढ़ा रहा हूं, मैं यहाँ पर इतना लगातार बोल रहा हूं, उसके बावजूद भी मैं एनर्जी के साथ अभी भी आपको पढ़ा रहा हूं वैसा के वैसा ही। और आपको सिर्फ पढ़ना है, आपको सिर्फ सुनना और समझना है। एक घंटे बाद यहाँ पर कई सारे बच्चे जो हैं वो bye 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 करने लगते हैं, जैसे कि उन्हें बहुत ज्यादा थकान हो गई हो। एक घंटे पढ़ेंगे और एक घंटे में तो मतलब ऐसी हालत हो जाएगी कि आपको समझ में नहीं आएगा। क्या क्या तैयारी, किस बात की तैयारी कर रहे हो, कौन सी तैयारी कर रहे हो आप? आपको वहां छह छह घंटे लिखना पड़ेगा एक दिन में। जब आप मेंस दोगे ना तो दो शिफ्ट में पेपर होंगे, तीन तीन घंटे के दो शिफ्ट होगी, छह घंटे तो लिखना ही पड़ेगा। और जब पढ़ते हो तो कई कई घंटे पढ़ना पड़ता है। आधे एक घंटे में जिन बच्चों का दम फूल जाता है, मैं उन्हें फिर रिक्वेस्ट करूंगा, सलाह दूंगा कि छोड़ दो। अगर आप आधे एक घंटे से ज्यादा नहीं पढ़ पाते या आपके अंदर स्टेमिना नहीं है, तो ये ये एग्जाम आपके लिए है ही नहीं। जस्ट एक्सेप्ट it. इस बात को एक्सेप्ट करो कि आप नहीं कर सकते, आपसे नहीं हो सकता, आप इसकी, ये एग्जाम आपके लिए है ही नहीं। Why are you wasting your time? आप कुछ और करिए जीवन में, ऐसे काम करिए जो आधे एक घंटे में मेहनत करने से हो जाते। क्योंकि जब आप किसी मैराथन में भाग लेते हो, मतलब आप 25 किलोमीटर की मैराथन में चले गए दौड़ने और 1500 मीटर के बाद सांस फूलने लगी, वहीं लेट गए, अधमरे हो गए, तो फिर आप उस मैराथन को कभी कंप्लीट ही नहीं कर सकते। क्योंकि मैराथन में कोई भी व्यक्ति जो भाग लेता है उसकी पहली रिक्वायरमेंट होती है कि आपके अंदर स्टेमिना होना चाहिए। आप 25 किलोमीटर तक पहुंच तो पाएंगे कि नहीं, ठीक है, लेकिन नहीं, हमारे यहाँ तो आधा घंटा एक घंटा पढ़ लिया, बहुत पढ़ लिया, अब इससे ज्यादा हमारी ताकत नहीं है, कैपेसिटी नहीं है, सर अब बंद कर दो session, अब थक गए, अब छोड़ दो, अब कल देखेंगे। ऐसे तो आपका सिलेक्शन हो गया, हो चुका। तो अब यहां देखो, कई सारे संविधान सभा के सदस्य जो हैं उन्होंने ये आलोचना की कि भारत के राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष क्यों करवा रहे हो, ये गलत है। अब ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि भारत के राष्ट्रपति का जो आप देखोगे ना कि अप्रत्यक्ष चुनाव होता है, तो अप्रत्यक्ष चुनाव क्यों करवा रहे हो आप, इसे अलोकतांत्रिक बना रहे हो। आपको राष्ट्रपति जैसे पद पे चुनाव डायरेक्ट करवाना चाहिए क्योंकि देश का सबसे बड़ा पद है। तो उन्होंने आलोचना की और उन्होंने राष्ट्रपति के चुनाव को अलोकतांत्रिक बताया कि डेमोक्रेसी के खिलाफ है, और प्रत्यक्ष चुनाव का प्रस्ताव किया। मुझे लगता है ये वही लोग हैं जो जिस प्रकार की मानसिकता के लोग ऐसा सोचते हैं ना कि आरबीआई के पास तो नोट छापने की मशीन है तो क्यों ना वो बहुत सारे नोट छाप के देश की गरीबी दूर कर देती है। आरबीआई अपने संसाधनों का पूरा उपयोग ही नहीं कर रही। आरबीआई को अपने संसाधनों का पूरा उपयोग करना चाहिए। सारे के सारे लोगों की गरीबी एक रात में दूरी हो सकती है, सबको नोट छाप के बांट दो। ऐसे लोग ही ऐसी बातें कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि आपका सिस्टम कौन सा है। आप संसदीय प्रणाली को अपना रहे हो और संसदीय प्रणाली में डायरेक्ट राष्ट्रपति को कैसे चुन लोगे आप? संसदीय प्रणाली के हिसाब से राष्ट्रपति सिर्फ नाम का प्रमुख होता है और ये इसे अलोकतांत्रिक बता रहे हैं। मेरी समझ में नहीं आ रहा कि क्या सोच के बता रहे हैं। राष्ट्रपति के चुनाव को वो अलोकतांत्रिक बता रहे हैं और उन्हें चाहिए कि राष्ट्रपति का चुनाव प्रत्यक्ष करवाओ, तो फिर सिस्टम चेंज कर लो, फिर अध्यक्षात्मक प्रणाली अपनाओ ना, प्रेसिडेंशियल सिस्टम अपनाओ, अमेरिका वाला सिस्टम अपना लो और चुन लो राष्ट्रपति को डायरेक्ट। नहीं, हमें तो दोनों हाथों में लड्डू चाहिए, दोनों हाथों में लड्डू चाहिए मतलब हमें एक तरफ एक तरफ तो हमें संसदीय प्रणाली भी चाहिए, हमें प्रधानमंत्री भी चाहिए, मंत्री परिषद भी चाहिए और हम राष्ट्रपति को डायरेक्ट भी चुनना चाहते हैं। क्या बोलोगे आप ऐसे लोगों को? हालांकि संविधान निर्माताओं ने अप्रत्यक्ष चुनाव को, ठीक है, चुना। तो क्यों चुना? क्योंकि मैं आपको बता दिया हूं, कारण यही है। सबसे पहली बात तो ये कि आप सरकार की संसदीय व्यवस्था को अपना रहे हो और ये संविधान की संसदीय व्यवस्था के खिलाफ हो जाएगा। संसदीय व्यवस्था के अकॉर्डिंग राष्ट्रपति नाम मात्र का प्रमुख होता है, ऐसे में उसको आप सीधे चुनवा के शक्ति नहीं दे सकते। इस व्यवस्था में राष्ट्रपति केवल नाम के प्रमुख होते हैं और सारी शक्तियां प्रधानमंत्री के नेतृत्व में मंत्री परिषद के पास होती है, सरकार के पास होती है। तो ये एक अव्यवस्था हो जाएगी। एक प्रकार से आपने जो है यहां पर सिस्टम ही गड़बड़ कर दिया। आ गया समझ में? अव्यवस्था हो जाएगी यदि राष्ट्रपति का प्रत्यक्ष चुनाव आपने करवा लिया तो वास्तविक शक्तियां उसको नहीं दोगे तो ये तो गड़बड़ हो जाएगी।
ठीक है, आपके यहाँ पर दावत है और दावत में आपने पचास लोगों का खाना बनाया है, तो पचास लोगों को ही बुलाओगे ना। अब ये सोच के कि बाकी लोगों का क्या होगा, वो तो बेचारे, वो तो भूखे रह जाएंगे, और पचास की दावत में पांच सौ को बुला लो आप, तो अव्यवस्था फैल जाएगी ना। अब बुला लो और खाना ना दो, ये तो और बुरी स्थिति हो जाएगी। खाना आपने पचास लोगों का बनाया, बुलाना पांच सौ लोगों को चाहते हो, तो पहले उस हिसाब से खाना तो बनाना चाहिए। तो इन्होंने क्या सोचा, इन्होंने बोला कि राष्ट्रपति को आप सीधे चुनवाओगे तो गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि तब तो उन्हें और बुरा लगेगा। एक तो आपने उन्हें राष्ट्रपति के रूप में जनता से चुनवा भी लिया और शक्ति भी नहीं दी, फिर शक्ति देनी पड़ेगी आपको। ये पहला कारण। दूसरा कारण, राष्ट्रपति का प्रत्यक्ष चुनाव करके क्या करोगे, इतना सारा पैसा खर्चा करोगे, इतना सारा समय और ऊर्जा खर्च करोगे, ये सब वेस्ट हो जाएगा। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? आप जानते हैं कि भारत में जनसंख्या का आकार क्या है। इतनी बड़ी जनसंख्या इतने जो है बड़े चुनाव में भाग लेगी, वो एक राष्ट्रपति को चुनेगी, और राष्ट्रपति को चुनने के बाद क्या, ये सब वेस्ट हो जाएगा। जब वो व्यक्ति न तो प्रमुख है वास्तविक रूप से, न सारी शक्तियां वास्तविक रूप से उनके पास है, तो फिर ये चुनाव सारा आपके संसाधनों का अपव्यय है। ठीक है, ये चुनाव करा के आप कुछ भी नहीं हासिल कर पाओगे, क्योंकि वो एक प्रतीकात्मक प्रमुख है, तो ऐसा करना संभव ही नहीं है। संविधान सभा के कुछ सदस्यों ने सुझाव दिया था कि राष्ट्रपति का चुनाव केवल संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्यों द्वारा होना। अब कुछ लोगों ने एक सुझाव और दिया और उन्होंने ये कहा कि आप राष्ट्रपति का चुनाव सिर्फ संसद के लोगों से करवाओ, इसमें विधानसभा के सदस्यों को जोड़ने की जरूरत क्या है। आप संघ की कार्यपालिका के प्रमुख को चुन रहे हो तो सिर्फ संसद के लोगों से वोटिंग करा लो, इसमें विधानसभा की, ये एक पॉइंट था जो थोड़ा सोचने योग्य है। पर इसमें भी हमारे पास तर्क है कि हमने विधानसभा के सदस्यों को क्यों लिया, क्योंकि इसमें आपको देखोगे कि संसद में एक पार्टी का बहुमत होता है। आप जानते हैं ना कि हमारे यहाँ लोकसभा में सरकार बनती है बहुमत से, तो एक पार्टी का बहुमत होगा तो वो पार्टी आसानी से अपना राष्ट्रपति चुन लेंगी, है ना। तो निश्चित तौर पर उसी पार्टी का, उसी दल का उम्मीदवार राष्ट्रपति के रूप में चुना जाएगा। तो ऐसे में राष्ट्रपति भारत के सभी राज्यों का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता। अगर आप इन्हें संसद के साथ साथ राज्यों के विधायकों से भी चुनवाते हो तो ये पूरे देश का प्रतिनिधित्व करते हैं। भाई राज्यों को भी तो लगेगा कि हमारी भी कोई भागीदारी है इस व्यक्ति को चुनने में, देश के प्रमुख को चुनने में।
ठीक है, वर्तमान व्यवस्था में राष्ट्रपति संघ और सभी राज्यों का समान प्रतिनिधित्व करता है। अब इनके लिए सब बराबर, क्योंकि ये सभी मिलकर चुनते हैं। इसके अलावा संविधान सभा में यह कहा गया कि राष्ट्रपति के चुनाव में आनुपातिक प्रतिनिधित्व शब्द का प्रयोग मत करो, ये गलत है। इसको भी लेके कई लोगों ने आलोचना की। उन्होंने कहा इससे अच्छा होगा कि आप इसे प्राथमिक या वैकल्पिक व्यवस्था कहते। ये सब कोई मतलब की आलोचना है नहीं। अब हम बात करें भारत के राष्ट्रपति के पद पर जाने के लिए किसी व्यक्ति के पास क्या योग्यता होनी चाहिए। ठीक है, क्वालिफिकेशंस बोलते हैं जिसको, अर्हताएं या योग्यताएं। उनकी शपथ कैसी होती है, कौन दिलाता है और उससे जुड़ी हुई शर्तें क्या है। तो देखो, राष्ट्रपति के पद पर जाने के लिए किसी भी व्यक्ति को जो भारत का राष्ट्रपति बनता है उसके लिए कुछ योग्यताएं होनी चाहिए कम से कम। पहली, should be a citizen of India, वह भारत का नागरिक हो। अब नागरिक में आप ये बात ध्यान से सुन लेना, ऐसा कोई जरूरी नहीं कि वो भारत में ही पैदा हुआ हो, जन्म से नागरिक होना कोई जरूरी नहीं है। अगर कोई व्यक्ति विदेशी हो और किसी भी समय वो भारत की नागरिकता ले जाए और वो भारतीय बन जाए तो वो राष्ट्रपति के रूप में चुनाव लड़ सकता है और बन भी सकता है। ये मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ऐसा अमेरिका में नहीं होता। अमेरिका का सिस्टम थोड़ा सा अलग है और अमेरिका का सिस्टम ये कहता है कि राष्ट्रपति वही व्यक्ति बन सकता है वहां का जो अमेरिका में पैदा हुआ है, जिसका जन्म से जिसकी नागरिकता है, बाद में बनने वाले राष्ट्रपति नहीं बन सकते। दूसरा है कि 35 वर्ष की आयु वो पूरी कर चुका हो। मैंने कई बार आपको ये बात बताई है, एक बात ध्यान रखना कि भारत में जितने निर्वाचित पद हैं इसमें मिनिमम एज है निर्वाचित, जैसे विधायक 25 साल होना चाहिए लोकसभा के लिए, 25 साल होना चाहिए विधानसभा के चुनाव लड़ने के लिए योग्यता उम्र। 21 साल का व्यक्ति भारत में पंचायत और नगरपालिका का चुनाव लड़ सकता है कम से कम। 30 साल का व्यक्ति कम से कम होना चाहिए राज्यसभा और विधान परिषद का चुनाव लड़ने के लिए। 35 साल होना चाहिए राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल बनने के लिए। इसमें आपको सब जगह मिनिमम एज मिलेगी, मैक्सिमम नहीं है। मतलब कितना भी बुढ़ा ठुड्डा हो, 100 पार हो जाए भले, तो भी राष्ट्रपति बन सकता है, उपराष्ट्रपति बन सकता है, लोकसभा राज्यसभा का चुनाव लड़ सकता है, भारत का प्रधानमंत्री बन सकता है, मुख्यमंत्री बन सकता है। वहां मैक्सिमम एज नहीं है। आ रहा है समझ में कि नहीं आ रहा है?
यहां पर आपको सिर्फ क्या मिलेगा, मिनिमम एज, कि कितनी एज वाला उससे नीचे वाला नहीं बन सकता। ऊपर तो कोई लिमिट ही नहीं, ऊपर तो स्काई इज द लिमिट. तुम अपने जीवन के आखिरी दिन तक राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति या प्रधानमंत्री बन सकते हो। यही दिक्कत है भारत में। ऐसी कोई ऊपर लिमिट भी होना चाहिए, है ना, क्योंकि हमने देखा है कि हमारे देश में ऐसे कई सारे राज्यपाल हैं कि जो चल भी नहीं पाते, जिनकी स्थिति बहुत खराब है, मतलब उनको सपोर्ट से चलाना पड़ता है या व्हील चेयर पर चल रहे हैं या बिस्तर पर लेटे लेटे काम कर रहे हैं। तो क्या जरूरत है ऐसे व्यक्ति को राज्यपाल बनाने की, जिस व्यक्ति की उम्र हो चुकी है, जिसको अपने शरीर का ख्याल नहीं है, जिस व्यक्ति को यही पता नहीं कि वो कहाँ है, ऐसे व्यक्ति को आपको जब उसमें एनर्जी नहीं है, उसके शरीर में ऊर्जा नहीं है, तो क्यों बनाना। पर हम बनाते हैं 80 साल का, 85 साल का, 90 साल का व्यक्ति भारत में पीएम बनने के सपने देखता है। अब इधर आप आईएएस बन जाए कोई व्यक्ति, 60 साल में रिटायर कर देते हो। आपका ही मानना है कि 60 साल के बाद व्यक्ति प्रशासनिक पद को धारण नहीं कर सकता। 60 साल में भारत में सर्विस से रिटायरमेंट हो जाता है, 60 साल 62 साल बस। तो यहां भी होनी चाहिए कोई एज, यहां कोई एज नहीं। अब यहां मैं आपको वही होता है मिनिमम एज याद रखना, 35 वर्ष की आयु भारत में राष्ट्रपति के लिए भी है मिनिमम, उपराष्ट्रपति के लिए भी है और राज्यपालों के लिए भी है, ठीक है। फिर दूसरा कि वो लोकसभा का सदस्य होने की योग्य हो, ये ध्यान रखना। आपको ये बात ध्यान रखना है कि राष्ट्रपति बनने के लिए लोकसभा का सदस्य होने की योग्यता होनी चाहिए, ठीक है। अगली अगली है कि वह संघ सरकार में या किसी राज्य सरकार में या किसी स्थानीय प्राधिकरण में या किसी सार्वजनिक प्राधिकरण कहीं भी कोई लाभ के पद पर ना हो। इसको इंग्लिश में बोलते हैं ऑफिस ऑफ प्रॉफिट। क्या बोलते हैं? Office of profit. वह किसी लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। अब लाभ का पद क्या होता है? लाभ का मतलब वो होता है कि आप सरकार के लिए कोई काम कर रहे हो, जैसे सरकारी नौकरी आप करते हो ना, तो सरकार के लिए आप कुछ काम कर रहे हो और बदले में सरकार आपको कुछ पैसा दे रही है, कोई वेतन पारिश्रमिक कुछ भी आपको दे रही है, उसे लाभ का पद बोलते हैं, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट, कि आप सरकार से कुछ लाभ ले रहे हो, ठीक है, सरकार को अपनी जो भी जॉब वगैरह आप कर रहे हो और बदले में आप कोई लाभ ले रहे हो, उसे लाभ का पद माना जाता है।
तो लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए, है ना, आपको वो छोड़ना पड़ेगा। तो ये है चार। जैसे मान लीजिए कि आप कहीं पर अच्छी बढ़िया जॉब में हैं, या मान लीजिए कि आप एक लोकसभा के सांसद हैं और आप राष्ट्रपति चुन लिए गए, तो आपको लोकसभा के सांसद से इस्तीफा देना पड़ेगा। आ गया समझ में? क्यों? क्योंकि ये लाभ का पद है। आप एक साथ दो दो पद धारण नहीं कर सकते। आप राष्ट्रपति के पद पर भी हैं, इधर लोकसभा के सांसद भी हैं, तो दोनों चीजें नहीं चलेंगी। ये कुछ योग्यताएं हैं जो भारत में राष्ट्रपति बनने के लिए होनी चाहिए। कुछ और भी जो बताऊंगा अभी। फिर एक वर्तमान राष्ट्रपति, यदि कोई व्यक्ति राष्ट्रपति के पद पर है वर्तमान में, या उपराष्ट्रपति के पद पर है, या वो राज्यपाल है किसी राज्य का, या वो मंत्री है, चाहे केंद्र का हो चाहे राज्य का हो, या प्रधानमंत्री है, इन पदों को लाभ का पद नहीं माना जाता। इस बात को नोट करना। कौन कौन से पद लाभ के पद के दायरे में नहीं आते? कौन कौन से पद लाभ के पद के दायरे में नहीं आते? राष्ट्रपति का, उपराष्ट्रपति का, किसी मंत्री का और राज्यपाल का। ये पद भारत में नहीं माने जाते लाभ के पद के उसमें। मतलब एक राष्ट्रपति फिर से राष्ट्रपति पद बनने के लिए योग्य होता है। ठीक है, आगे समझ में? ये हो गई इनकी योग्यताएं। और देखो इसके अलावा अब ऐसे तो झड़ी लग जाएगी राष्ट्रपति बनने मतलब उम्मीदवारों की। कौन भारत में कौन ऐसा व्यक्ति होगा जिसे राष्ट्रपति नहीं बनना? जो योग्यताएं मैंने आपको बताई ये तो सबके पास है ऑलमोस्ट। 35 साल की उम्र जिनकी हो चुकी है भारत के नागरिक, वो सारे राष्ट्रपति के योग्य तो, तो कोई भी खड़ा हो जाएगा। सोचो इस बात को, इसमें कौन सी बड़ी बात है? क्या 35 साल का होना बड़ी बात है कि नहीं? कुछ ही लोग 35 साल के हो पाते, बहुत सारे नहीं हो पाते। 35 साल का होना कोई बड़ी बात नहीं, भारत के नागरिक हम सभी हैं। और लाभ के पद की बात तो छोड़ ही दो, क्योंकि आधे लोगों के पास तो काम धंधे ही नहीं है, तो वो लाभ के पद पर भी नहीं है ना, वो लाभ के पद पर है ना वो ना वो 35 साल से कम उम्र के हैं और वो भारतीय भी हैं, तो ऐसे सारे व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए योग्य हैं। तो फिर तो आप देखोगे कि राष्ट्रपति बनने के लिए हजारों लोग चुनाव में खड़े हो जाएंगे, हो ही जाएंगे कि नहीं? हमारे देश में विधायक के चुनाव में 10-15 लोग खड़े हो जाते हैं एक छोटे से इलाके में। और छोड़ो विधायक छोड़ो, पार्षद पर आ जाओ, एक पार्षद के चुनाव में 10-15 लोग खड़े हो जाते हैं। तो आप कभी कल्पना करते हो कि राष्ट्रपति के चुनाव में कितने लोग खड़े हो जाएंगे? सोच भी नहीं सकते आप। वो मतपत्र वाले जो है ना, वो इतनी बड़ी लिस्ट निकाल के देगा, बहुत बड़ी वरीयता देते देते थक जाएगा आदमी।
तो हर कोई खड़ा नहीं हो सकता, इसके लिए क्या व्यवस्था है कि कम से कम 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदक होने चाहिए। मतलब जो लोग वोट डालने वाले हैं, विधायक या सांसद डालेंगे तो वही ऐसे 50 लोग आपका नाम प्रस्तावित करने चाहिए, उनके उनका सपोर्ट होना चाहिए आपको। 50 प्रस्तावक, 50 अनुमोदक। अब मैं बताऊं कि मैं एक राष्ट्र में 35 साल का हूं, मैं 36 साल का हूं, 38 साल का हूं, 45 साल का हूं, मैं राष्ट्रपति बनना चाहता हूं। मुझे कम से कम 50 विधायक या सांसद चाहिए जो मेरे नाम का प्रस्ताव करे, अनुमोदन करे, तब जाके मैं चुनाव में खड़ा हो सकता हूं। आगे समझ में? यहां आके लोग अटक जाते हैं। इसी के साथ प्रत्येक उम्मीदवार को भारतीय रिजर्व बैंक में पंद्रह हजार रुपए की जमानत राशि भी, पंद्रह हजार रुपए जमानत के रूप में जब जो है जमा कराने पड़ेंगे आरबीआई के पास। और अगर आपको एक मिनिमम वोट से कम मिला तो फिर आपको वो पैसा नहीं मिलेगा। आपने सुना हो कई बार जमानत जब्त हो जाती है। ये जमानत विधायकों के लिए, लोकसभा के लिए हर चुनाव में होती है। और कई बार व्यक्ति को जब कोई वोट नहीं देता, बहुत कम वोट मिलते हैं, कुल वधों का एक बटा छह से भी कम, तो आपकी वो जमानत राशि वापस नहीं मिलती है, जब्त हो जाती है, नहीं तो आपको वापस मिल जाएगी। ओके, उम्मीदवार कुल डाले गए मतों का एक बटा छह भाग भी अगर नहीं ला पाता, मतलब मान लीजिए कि टोटल सौ वोट पड़े तो सौ में से आप एक बटा छह देखो, कम से कम सोलह सत्रह वोट चाहिए आपको। इतने भी अगर आपको नहीं मिले तो ये राशि वापस नहीं मिलेगी, ये पैसा जब्त हो जाएगा। पहले ये कम था, ये देखो यहां आ गया। 1997 से पहले 10 प्रस्तावक 10 अनुमोदक होते थे, आजकल इसको बढ़ा के 50-50 कर दिया, और राशि ढाई हजार रुपए थी, अब पंद्रह हजार हो गई है। अब महंगाई बढ़ गई है ना यार, महंगाई बढ़ गई है तो महंगाई के हिसाब से एडजस्ट किया गया है। अब पंद्रह हजार रुपए जमा कराने पड़ते हैं और वो जब्त हो जाते हैं अगर आप नहीं ला पाए कम से कम इतने वोट भी। तो 97 के बाद इसको बढ़ाया गया ताकि कोई भी उठ के ऐसे ही राष्ट्रपति चुनाव को लड़ने के लिए ना आ जाए, मतलब गंभीर हो कोई व्यक्ति चुनाव लड़ने के लिए वही आए। नेक्स्ट शपथ। राष्ट्रपति की शपथ बड़ी महत्वपूर्ण है। बेसिकली हमारे संविधान में अनु जो आपका अनुसूची तीन है, तीसरी अनुसूची में शपथ के फॉर्मेट दिए गए हैं, लेकिन आपको भारत के राष्ट्रपति की शपथ का फॉर्मेट वहां नहीं मिलेगा। हमारे यहाँ राष्ट्रपति की शपथ का फॉर्मेट हमारे ही संविधान में दे रखा है, अनुच्छेद साठ। यदि आप आर्टिकल 60 देखेंगे तो आपको भारत के राष्ट्रपति की शपथ का फॉर्मेट मिलेगा कि वो किस फॉर्मेट में अगर कोई व्यक्ति राष्ट्रपति बनता है तो शपथ में क्या बोलता है।
ठीक है, आर्टिकल 60 में है, क्या बोलता है? बोलता यह है कि राष्ट्रपति पद का मैं श्रद्धापूर्वक राष्ट्रपति पद का कार्यपालन करूंगा। शपथ में बोलते हैं कि मैं, जो भी नाम है, श्रद्धापूर्वक राष्ट्रपति पद का कार्यपालन करूंगा, इस संविधान और विधि का परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण करूंगा। ठीक है, टू प्रोटेक्ट, प्रिजर्व एंड एक और जो डिफेंड द कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब मैं इस कॉन्स्टिट्यूशन को डिफेंड भी करूंगा, इसको क्या करूंगा, इसका प्रतिरक्षण करूंगा, इसका प्रिजर्वेशन करूंगा, इसको प्रिजर्व करूंगा और इसका परिरक्षण करूंगा। ठीक है, प्रोटेक्ट करूंगा, डिफेंड करूंगा और प्रिजर्व करूंगा। तो ये भारत के राष्ट्रपति की शपथ से जुड़े हुए क्वेश्चन यहां से आते हैं कि कौन व्यक्ति संविधान के परिरक्षण, प्रतिरक्षण और संरक्षण की शपथ लेते हैं? भारत के राष्ट्रपति। और मैं भारत की जनता की सेवा कल्याण में लगातार निरत रहूंगा, मतलब कल्याण और सेवा में काम करता रहूंगा। ये शपथ है, ये शपथ का फॉर्मेट है। अब शपथ दिलाता कौन है? भारत के राष्ट्रपति को शपथ दिलाते कौन है? शपथ दिलाने का काम ये भी पूछा जाता है कि भारत के राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाते हैं। इनको शपथ दिलाते हैं भारत के चीफ जस्टिस, जो भारत के सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, वो इन्हें शपथ दिलाते हैं। और अगर वो नहीं है, बीमार हो जाए, किसी कारण से नहीं आ पाए, बाहर गए हो कहीं या कुछ भी ऐसा हो, तो उनकी अनुपस्थिति में जो सीनियर मोस्ट जज होता है सुप्रीम कोर्ट का, ठीक है, अगर चीफ जस्टिस अवेलेबल नहीं है तो सीनियर मोस्ट जज जो भी होगा सुप्रीम कोर्ट का, वो राष्ट्रपति को शपथ दिलाएंगे। अन्य किसी भी व्यक्ति को जो राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है या राष्ट्रपति के कर्तव्यों का निर्वाह करता है, इसी प्रकार शपथ लेनी होती। एक बात जरा ध्यान से समझना कि सिर्फ राष्ट्रपति जो बनेंगे या चुने जाएंगे उन्हीं को शपथ नहीं लेनी पड़ती। अगर मान लीजिए उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में काम कर रहा है तो उन्हें भी शपथ लेनी पड़ेगी। कोई भी ऐसा व्यक्ति जो राष्ट्रपति के रूप में कार्य करे, चाहे वो स्थायी या अस्थायी, वो राष्ट्रपति के कर्तव्यों की शपथ लेगा। यही शपथ लेनी पड़ेगी, उसके बाद काम कर पाओगे। जब तक आप शपथ नहीं लेते तब तक आप राष्ट्रपति के रूप में काम नहीं कर सकते। ओके, अब ये है भारत के हमारे आज तक के। ये भी इंटरेस्टिंग है कि अभी तक भारत में कौन-कौन व्यक्ति राष्ट्रपति के पद को सुशोभित किया है और किस-किस के खिलाफ लड़ा और जीता। इसमें आपको पता है कि सबसे पहले जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब है, संविधान सभा ने 24 जनवरी 1950 को इनको भारत का राष्ट्रपति चुना, आपको पता होगा। उसके बाद जब संसद का गठन हुआ तो संसद के द्वारा उन्नीस सौ बावन में इन्हें फिर राष्ट्रपति चुन लिया गया।
तो इस तालिका में आप देखोगे भारत के राष्ट्रपतियों का निर्वाचन कब कब हुआ और किसके सामने वो खड़े थे और जीते थे। उन्नीस सौ बावन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हमारे पहले राष्ट्रपति बने और इन्होंने के टी शाह को हराया। ठीक है, के टी शाह के सामने ये विजयी हुए और इन्हें चुन लिया गया राष्ट्रपति। फिर पांच साल के बाद इनका जब कार्यकाल पूरा हुआ तो ये फिर से चुनाव में खड़े हुए और फिर से जीत लिए, फिर से जीत लिए, फिर से जो है विजयी हुए। अगले पांच साल तक फिर से रहे, तो उन्नीस सौ बावन से बासठ तक कुल दस वर्ष तक ये भारत के राष्ट्रपति रहे। और ये आपको पता होगा कि ये एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति हैं जो दस साल तक राष्ट्रपति रहे। इनके बाद भारत में आज तक कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो दूसरी बार राष्ट्रपति के रूप में चुना गया हो। ओके, तो दूसरी बार इन्होंने एन एन दास को हराया। अब 1962 में जब राजेंद्र प्रसाद साहब का हो गया पूरा ओवर दस साल, फिर अगली बार जब चुनाव हुए तो हमारे पहले उपराष्ट्रपति, आपको यह भी पता होगा कि जब तक राजेंद्र प्रसाद साहब राष्ट्रपति रहे तब तक राधाकृष्णन साहब उपराष्ट्रपति रहे, है ना। तब तक राधाकृष्णन साहब बावन से बासठ तक ये पहले उपराष्ट्रपति हैं, तो ये बावन से बासठ तक उपराष्ट्रपति रहे, फिर इन्हें राष्ट्रपति चुन लिया गया। तो चौधरी हरिराम को हरा के इन्होंने राष्ट्रपति पद की शपथ ली। 62 से 67 तक पांच साल तक ये राष्ट्रपति रहे। हमारे चौथे राष्ट्रपति हैं डॉक्टर जाकिर हुसैन। यहां से क्वेश्चन आते हैं। डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब के बारे में दो बात ध्यान रखना बस। दो बातें कौन सी? दो बातें जाकिर हुसैन साहब के बारे में याद रखना है। पहली कि डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब अल्पसंख्यक वर्ग के पहले राष्ट्रपति थे, है ना। आप देख सकते हो कि मुस्लिम थे, तो अल्पसंख्यक वर्ग, किसी भी अल्पसंख्यक वर्ग से चुने जाने वाले पहले राष्ट्रपति, और दूसरा पद पर मरने वाले पहले राष्ट्रपति। डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब 1967 में राष्ट्रपति बने, पर दो साल के बाद ही इनकी मृत्यु हो गई। पद पर मरने वाले ये पहले राष्ट्रपति। के सुब्बा राव को इन्होंने हराया और ये राष्ट्रपति बने थे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि मात्र दो साल, ये पांच साल पूरे नहीं कर पाए, ठीक है। पद पर मरने वाले, मृत्यु होने वाले पहले राष्ट्रपति। 1969 में फिर से चुनाव कराने पड़े क्योंकि राष्ट्रपति नहीं रहे। वीवी गिरी साहब, आपने सुना होगा, वराहगिरी वेंकट गिरी, वराह वेंकट गिरी जो है ये भारत के अगले राष्ट्रपति बने। इन्होंने नीलम संजीवन रेड्डी को हराया, एन संजीवन रेड्डी। कई बार व्यक्ति अपने हार को बड़ा वो ले लेता है।
एन संजीवन रेड्डी आपको थोड़ा सा मोटिवेट कर सकते हैं यहाँ पर, जानते हैं क्यों? मान लीजिए कि किसी साल कोई व्यक्ति यूपीएससी के प्रीलिम्स में फेल हो गया, बुरा मान गया, अब इतनी मेहनत की कि अगली बार टॉप कर दिया, ऑल इंडिया फर्स्ट रैंक। ऐसा है मामला नीलम संजीव रेड्डी साहब का। ये पहली बार जब राष्ट्रपति चुनाव में खड़े हुए तो हार गए, और अगली बार ये जीते तो ऐसे जीते कि इनके सामने कोई था ही नहीं, निर्विरोध, है ना। तो ये एक आपको थोड़ा सा मोटिवेट करने के लिए भी बड़ा काफी है। देखो आप, ये नीलम संजीव रेड्डी जो 1969 में हारे, ये 77 में निर्विरोध जीते, इन्हें कोई टक्कर देने वाला भी नहीं था। या तो फिर हारो ना तो अगली बार ऐसे जीतो कि आपकी जीत भी एक मिसाल बन जाए, दुनिया में लोग आपकी जीत की मिसाल देने लगे, ऐसे जीतो, ठीक है। तो 1969 में वीवी गिरी बने, 1974 में पांच साल के बाद फखरुद्दीन अली अहमद ये भारत के राष्ट्रपति बने थे। और जो मैडम इंदिरा गांधी ने आपातकाल लगाया था वो इन्होंने ही लगाया था, आपको ये भी पता होना चाहिए। 1975 में आपातकाल की घोषणा करने वाले या आपातकाल के समय जो राष्ट्रपति थे वो कौन थे? वो एफ ए अहमद, फखरुद्दीन अली अहमद थे, ठीक है। तो अगली बार नीलम संजीवन रेड्डी का ना अपना टाइम आएगा वाली बात, उन्होंने सोचा कि ठीक है आज हार गए तो क्या हुआ, कभी तो वापस। 1977 में वो निर्विरोध जीते। देखो पहली बार ऐसा हुआ भारत में अभी तक के इतिहास जो मैंने आपको यहां तक दिखाया है कि कोई राष्ट्रपति निर्विरोध जीता है। 1982 में जब उनके पांच साल पूरे हुए तो ज्ञानी जैल सिंह साहब एच आर खन्ना को हरा के और ज्ञानी जैल सिंह साहब जो है राष्ट्रपति बने, ठीक है। तो ज्ञानी जैल सिंह साहब के बारे में भी आपको पता होगा कि भारत में पहली बार किसी राष्ट्रपति ने पॉकेट वीटो का यूज किया। हम जब बात करते हैं ना राष्ट्रपति के पॉकेट वीटो को लेके, तो ये वो राष्ट्रपति हैं जो पॉकेट वीटो के लिए भी जाने जाते हैं। इन्होंने राजीव गांधी सरकार के एक डाकखाना संशोधन अधिनियम को पॉकेट वीटो कर दिया था। तो जब मैं आपको वीटो पावर पढ़ाऊंगा राष्ट्रपति की, तब हम पॉकेट वीटो पर डिस्कस करेंगे। इसको जेबी वीटो भी बोलते हैं। तो इन्होंने पॉकेट वीटो का यूज किया, ठीक है। ये नाम आपने सुना ही होगा, ज्ञानी जैल सिंह साहब का नाम तो सुना होगा।
चलिए अगला नाम 82 में ये बने। फिर 87 में पांच साल के बाद आर वेंकट रमन साहब हमारे अगले राष्ट्रपति थे, नवे राष्ट्रपति वी कृष्णा अय्यर को हरा के एक साउथ इंडियन व्यक्ति यहाँ पर फिर एक राष्ट्रपति बने। 1992 में मध्य प्रदेश के शंकर दयाल शर्मा साहब, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा जो है ये जॉर्ज स्वेल को हरा के राष्ट्रपति बने। फिर 97 में के आर नारायणन, ये नाम जरूर याद रखना, अनुसूचित जाति के पहले राष्ट्रपति। इनसे पहले एससी का कोई राष्ट्रपति भारत में नहीं जीता था, ये भी याद रखना, फैक्ट है, कई सारे फैक्ट आ जाते हैं, है ना। हमने देखा पहले अल्पसंख्यक राष्ट्रपति कौन थे? पहले अल्पसंख्यक राष्ट्रपति थे डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब। पद पर मरने वाले पहले राष्ट्रपति भी डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब। पद पर मरने वाले दूसरे राष्ट्रपति भी बता दूं, फखरुद्दीन अली अहमद साहब। यहां देखो, फखरुद्दीन अली अहमद साहब भी पांच साल पूरे नहीं कर पाए। 74 में वो राष्ट्रपति बने तो 79 में चुनाव होने थे, लेकिन फखरुद्दीन अली अहमद साहब ऐसे दूसरे राष्ट्रपति बने जिनकी पद पर मृत्यु हो गई, है ना। तो हमें तीन साल के बाद नए राष्ट्रपति का चुनाव कराना पड़ा। तो फिर पहले जो अनुसूचित जाति के पहले राष्ट्रपति थे वो के आर नारायणन साहब थे, जिन्होंने टी एन शेषन को हराया था। नाम सुना होगा आपने, टी एन शेषन जो एक समय भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त थे। इनका नाम बहुत ही आदर और सम्मान के साथ लिया जाता है भारत के डेमोक्रेटिक सिस्टम में। आज जो भारत में आप इलेक्शंस में जो रिफॉर्म देखते हो ना, जो चुनाव में बहुत सारी धांधली खत्म हो गई या बोगस वोटिंग खत्म हुई है, उसमें टी एन शेषन साहब का बड़ा योगदान था। टी एन शेषन साहब वाकई में एक योग्य व्यक्ति थे, लेकिन हमारी एक विडंबना है कि इस तरीके के व्यक्ति भारत में लेकिन राजनीति में ज्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाते, है ना। चलिए के आर नारायणन साहब के सामने नहीं, लेकिन बाद में इन्हें कभी ना कभी तो बनना था, मतलब I think वो डिजर्व करते थे राष्ट्रपति जैसे पद को, वो डिजर्व करते, क्योंकि जो मेहनत उन्होंने इस पूरे भारत में इलेक्शंस को लेकर की थी, जिस प्रकार का उनका नजरिया था, जैसी सोच थी, जैसा विजन था, और जैसे दृढ़ प्रतिज्ञ आदमी थे वो, ना किसी से डरते नहीं थे वो। राजीव गांधी साहब के सुरक्षा सलाहकार थे, मतलब पर्सनली उनकी सुरक्षा का जिम्मे था, उनके मुंह से बिस्किट छीन लिया था खाते हुए। इतनी हिम्मत किसी व्यक्ति की होती नहीं कि प्रधानमंत्री के मुंह से बिस्किट छीन ले खाते हुए।
ठीक है, एक ऐसा व्यक्ति जो ये बोलता था कि मैं नाश्ते में नेताओं को खाता हूं, सुना होगा। टी एन शेषन साहब को हराया। फिर उसके बाद 2000 में हमारे अगले राष्ट्रपति बने डॉक्टर एपीजे कलाम। आपको पता होगा 2002 में, इसको 2000 की जगह 2002 कर लेना, 2002 97 से 2002। और उसके बाद में उसके बाद में बने थे मिसाइल मैन भारत के, ये भी काफी डिजर्व करते थे इस पद को, बढ़िया राष्ट्रपति थे एपीजे कलाम साहब, और इन्होंने लक्ष्मी सहगल को हराया था। 2007 में भारत को पहली महिला राष्ट्रपति मिली। इतनी बड़ी लिस्ट में आप देखोगे कि अब जाके, है ना, अब जाके भारत में एक महिला राष्ट्रपति आई, प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। बी एस शेखावत को इन्होंने, भैरव सिंह शेखावत जो उपराष्ट्रपति रहे थे भारत में, ठीक है, ये आपको पता होगा। बी एस शेखावत, भैरव सिंह शेखावत को इन्होंने हराया था, पहली महिला राष्ट्रपति और एकमात्र। इनके पहले और इनके बाद अभी तक कोई महिला राष्ट्रपति हमें नहीं मिली। 2012 में प्रणब मुखर्जी जो प्रणब दा थे वो राष्ट्रपति बने थे और उन्होंने हराया था पी एस संगमा को। पी एस संगमा आपको पता है कि लोकसभा के अध्यक्ष भी रहे हैं, ये स्पीकर भी रहे कभी लोकसभा के। अगर ये जीत जाते, मैं आपको बताऊं कि अगर पी एस संगमा साहब जीत जाते तो अनुसूचित जनजाति के पहले राष्ट्रपति बनते। भारत में मैं आपको बताऊं कि अभी तक कोई भी अनुसूचित जनजाति का राष्ट्रपति नहीं आया है, एसटी कम्युनिटी से कोई राष्ट्रपति नहीं बने हैं, और ये पहले राष्ट्रपति बनते अनुसूचित जनजाति के, समझ गए। अल्पसंख्यक वर्ग से राष्ट्रपति आए हैं, अनुसूचित जाति वर्ग से आए हैं, एसटी कम्युनिटी से नहीं है। और फिर 2017 में आपको पता ही है कि रामनाथ कोविंद, रामनाथ कोविंद साहब जिन्होंने मीरा कुमार को हराया, जो लोकसभा अध्यक्ष थी, ठीक है, मीरा कुमार को हराकर पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष है, ठीक है, लोकसभा अध्यक्ष थी, पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष थी मीरा कुमार, बाबू जगजीवन राम की ये बिटिया पुत्री हैं। तो ये रामनाथ कोविंद साहब ये भी एससी कम्युनिटी से ही आते हैं। तो 2017 से लेके अभी तक, ये 2022 आ गया है, अब भारत में राष्ट्रपति चुनाव का समय भी आ गया है। अब राष्ट्रपति जल्दी ही आपको भारत के सोलहवें राष्ट्रपति, ठीक है, भारत के सोलहवें राष्ट्रपति आपको जल्द ही देखने को मिलेंगे। 2017 से 22 का कार्यकाल है इनका, पांच साल होने ही वाले। तो इस प्रकार से आप देख सकते हो कि भारत में अभी तक के राष्ट्रपति जो बने हैं उनका क्या इतिहास रहा है। और यहाँ से कई फैक्ट, जैसे मैंने कहा निर्विरोध निर्वाचित होने वाले राष्ट्रपति एकमात्र नीलम संजीव रेड्डी साहब, पद पर बनने वाले राष्ट्रपति, दस साल रहने वाले राष्ट्रपति, पहली महिला राष्ट्रपति, पहले अल्पसंख्यक राष्ट्रपति, पहले अनुसूचित जाति के राष्ट्रपति, पॉकेट वीटो करने वाले राष्ट्रपति, आपातकाल की घोषणा करने वाले राष्ट्रपति, सारे फैक्ट मैंने आपको यहां से बताए। ठीक है, लाइक नहीं कर रहे आप लोगों ने, अगर session को लाइक नहीं किया हो तो भाई कम से कम लाइक तो करिए। राष्ट्रपति का चुनाव भारत का इलेक्शन कमीशन कराता है और कौन कराता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है राष्ट्रपति का, उपराष्ट्रपति का, भारत में लोकसभा का, राज्यसभा का, विधानसभा का, विधान परिषद का, ये सारे के सारे जो इलेक्शंस हैं वो भारत में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा होते हैं। देखो जितनी इंफॉर्मेशन आपके काम की है, जितनी आपको यहां से पता होनी चाहिए वो मैंने आपको सारी बता दी। तो ये निर्वाचन हो गया। अब शर्तें भी है, देखो कुछ शर्तें भी मैं आपको बता देता हूं। लगे हाथ भारत के राष्ट्रपति बनने के लिए कुछ शर्तें होनी चाहिए और क्या होनी चाहिए। सबसे पहली शर्त है कि राष्ट्रपति अगर कोई व्यक्ति बने तो वो संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होना चाहिए, मतलब वो सांसद नहीं होना चाहिए, वो किसी विधायिका का सदस्य नहीं होना चाहिए, वो एमएलए नहीं होना चाहिए। ऐसा व्यक्ति अगर राष्ट्रपति बन जाए, मान लो कोई विधायक या सांसद राष्ट्रपति बन जाए, तो शपथ ग्रहण करने से पहले, पद ग्रहण करने से पहले उसे त्यागपत्र देना पड़ेगा अपने विधायकी से या सांसद के पद से इस्तीफा देना पड़ता है, शर्त है। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि एक व्यक्ति सांसद भी हो और राष्ट्रपति भी हो। ठीक है, आ गया समझ में? दूसरा, वह कोई अन्य लाभ का पद धारण नहीं करता, ध्यान रखना, कोई लाभ का पद धारण नहीं करेगा किसी भी तरह का। मैंने पहले ही बोला कि अगर ऑफिस ऑफ प्रॉफिट को होल्ड करता है तो वो राष्ट्रपति नहीं बन सकता। फिर उन्हें बिना कोई किराया चुकाए राष्ट्रपति भवन आवंटित होगा। मैं आपको बता दूं कि भारत के राष्ट्रपति को जो राष्ट्रपति भवन, ठीक है, हाँ, चुनाव जीतने के बाद, चुनाव जीतने के बाद ही त्यागपत्र देगा। लड़ तो सकता है भाई, ऐसा तो दिक्कत हो जाए कोई व्यक्ति सांसद के पद से इस्तीफा दे दे और फिर वो राष्ट्रपति का चुनाव लड़े और हार जाए, ये तो वो वाली बात होगी ना, घर का रहा ना घाट का, है ना। वो आपने कहावत सुनी होगी, चौबे जी छब्बे जी बनने चले और दुबे जी बन के रह गए। तो ऐसा नहीं है, आप लड़ सकते हो, लड़ने के बाद अगर जीत गए तो आपको वो पद छोड़ना पड़ेगा अपने इस पद को ग्रहण करने से पहले। क्लियर? अब यहां देखो, पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि कोई भी व्यक्ति जब राष्ट्रपति बनता है तो उनको जो है एक राष्ट्रपति भवन मिलेगा जहां वो रहते हैं सपत्निक परिवार के साथ, तो वो बिना किसी किराए के होगा, ठीक है, किराया नहीं देना पड़ता उन्हें। उसे संसद द्वारा निर्धारित उपलब्धियां, भत्ते और विशेष अधिकार प्राप्त होते हैं। उनकी उपलब्धियां और भत्ते उनकी कार्यकाल के दौरान कम नहीं किए जा सकते कि आपने किसी व्यक्ति को राष्ट्रपति बनाया, चुना और वो आपके काम के हिसाब से काम नहीं कर रहा, आपके हिसाब से नहीं चल रहा है, तो आपने सैलरी घटा दी, तो ये नहीं हो सकता। उनकी उपलब्धियां, वेतन, भत्ते जो है पदावधि के दौरान किसी भी प्रकार से कम नहीं किए जा सकते। फिर 2018 की बात है जब संसद ने भारत के राष्ट्रपति का वेतन बढ़ाया। कितना मिलता है जानते हैं? पता होगा आपको। ऐसी चीजों में तो बहुत इंटरेस्ट होता है बच्चों को कि मिलता कितना है, बन तो जाए, क्या मिलेगा? पांच लाख रुपए प्रति माह, ठीक है, पांच लाख रुपए कर दिया गया। डेढ़ लाख रुपए प्रति माह सैलरी थी भारत के राष्ट्रपति की, और अभी वर्तमान में पांच लाख रुपए प्रति माह भारत के राष्ट्रपति को मिलता है। नहीं, मुझे पता है, ये चीजें बताने की जरूरत नहीं होती, बच्चे खुद सर्च कर लेते हैं, उन्हें ऐसी चीजों में बड़ी जिज्ञासा होती है, इंटरेस्ट बड़ा होता है इन चीजों में। एक बार उन्हें राष्ट्रपति का निर्वाचन नहीं पता होगा, शक्तियां नहीं पता होगी, वेतन जरूर पता होता है। हमारे यहाँ ना लोगों को बताओ ना कि वो उस पद पर है या वो उस पोस्ट पर है या वो उस जगह नौकरी करता है, तो पता है लोगों का पहला ही क्वेश्चन वही होता है, तब तो अच्छे पैसे मिलते होंगे यार, तब तो बढ़िया सैलरी होगी। उनका पूरा दिमाग ही सैलरी में होता है। अब एक और चीज की कई लोगों को यहां पर एक बड़ी गलतफहमी है कि राष्ट्रपति जो है वो इनकम टैक्स पे नहीं करते। गलत बात, ऐसा नहीं, वो पे करते हैं। राष्ट्रपति का वेतन आयकर मुक्त नहीं होता भाई, ध्यान रखना इस बात। यहां तक कि हमारे देश के प्रथम नागरिक को भी अपनी आय पर कर, इनकम पर टैक्स तो देना ही पड़ता है। अगर आपको ऐसा लगता है, गलतफहमी है कि राष्ट्रपति को इनकम टैक्स नहीं देना पड़ता, ये इनकम जो है टैक्स फ्री है, तो ऐसा नहीं है। आगे समझ में?
टैक्स पे करना पड़ता है, गलत फहमी में ना रहे। मतलब आप ये देख सकते हो कि लगभग साठ लाख रुपए प्रति वर्ष तो उन्हें वेतन मिलता है, पर भत्ता अलग है, ये तो वेतन है। इसके अलावा एक लाख रुपए, ठीक है, उन्हें अपने खर्चे के लिए भी मिलते हैं, का जो ऑफिस वगैरह के खर्चे के लिए भी पैसा मिलता है, एक्सपेंसेस मिलता है। और 2008 में राष्ट्रपति की जो पेंशन थी, पहले क्या होता था मालूम है, 2008 में भारत के राष्ट्रपति को तीन लाख रुपए प्रति वर्ष पेंशन मिलती थी। मतलब पूरे साल की जो राष्ट्रपति रिटायर हो जाए, 2008 तक राष्ट्रपति को तीन लाख रुपए सालाना पेंशन मिलती थी। अब उसको क्या कर दिया जानते हैं, अब राष्ट्रपति को इनकी सैलरी का 50% जो है पेंशन मिलता है। 50% मतलब पांच लाख रुपए वेतन है तो ढाई लाख रुपया पेंशन होगी प्रति माह, मतलब सालाना तीस लाख रुपए। साठ लाख रुपए उनकी सैलरी है और तीस लाख रुपए उनकी पेंशन बनती है अगर रिटायर हो जाए उसके बाद। तो पहले जहां तीन लाख पेंशन थी, अब तीस लाख हो गई है पेंशन, और जो भी वेतन होगा उसका फिफ्टी परसेंट पेंशन के रूप में राष्ट्रपति को दिया जाता है। तो रिटायर होने के बाद भी उन्हें तीस लाख रुपए की पेंशन, मतलब वही ढाई लाख रुपए प्रति वर्ष दिया जाता है, महीने प्रति माह दिया जाता है, और तीस लाख रुपए प्रति वर्ष। इसके अलावा जो भूतपूर्व राष्ट्रपति हैं, अब ऐसा नहीं है कि राष्ट्रपति बनने के बाद कोई वैल्यू नहीं होती। एक बात ध्यान रखना कि कोई व्यक्ति जब राष्ट्रपति बनता है तो राष्ट्रपति बनने के बाद भी एक गरिमा है, उस ओहदा तो होता है। ऐसा नहीं कि ठीक है राष्ट्रपति भवन से अब जहां जाना है चले जाओ। उन्हें राष्ट्रपति से पद से जाने के बाद भी एक सुसज्जित आवास, एक सरकार की तरफ से रहने के लिए उन्हें घर दिया जाता है, फोन की सुविधा दी जाती है, उन्हें कार दी जाती है, चिकित्सा सुविधा दी जाती है, यात्रा सुविधा कहीं आना जाना हो तो सचिवालय का एक स्टाफ, और एक लाख रुपए प्रतिवर्ष दिया जाता है कार्यालय का खर्चा, उनके ऑफिस की स्टेशनरी वगैरह इस सब के लिए। रिटायरमेंट के बाद की बात बता रहा हूं मैं आपको। भाई देश का आप बोलेंगे ज्यादा है, क्या ज्यादा है, देश का सबसे बड़ा पद है, आपके देश का प्रतिनिधित्व करते हैं, इनके नाम से ही आपका चलता है पूरा, तो सोचिए इनको ये सब तो मिलना ही चाहिए, ठीक है। तो रिटायरमेंट के बाद भी उनको जो है ये सारी फैसिलिटी है, कार, टेलीफोन, चिकित्सा सुविधा, यात्रा सुविधा, एक स्टाफ मिलता है पूरा के पूरा, ठीक है, और आवास वगैरह ये सब, और पेंशन भी भूतपूर्व राष्ट्रपति को ये सारा दिया जाता है।
m laxmikant में लिखा है तो सब सही थोड़े ना हो जाता। मैं आपको m laxmikant में ऐसी कई सारी चीजें बता सकता हूं कि जो गलत है। अगर आपको ऐसा लिखता है, कहाँ लिखा है पहले तो बताओ कि टैक्स फ्री इनकम है, किराया जो नहीं देना पड़ता, मकान का किराया नहीं देना पड़ता। पहले आप ठीक से पढ़ लो, उसके बाद यहां आके कमेंट करना। भारत के राष्ट्रपति को मकान का किराया, किराया मुक्त आवास होता है। कर मुक्त कहाँ लिखा है कि कर मुक्त इनकम होती, कहाँ लिखा हुआ है कि कर मुक्त आय है, किस जगह पर लिखा है जरा मुझे बताओगे आप? पहले तो ये बताओ कि इतने बुद्धिमान व्यक्ति आते कहाँ से हैं, किस दुनिया के लोग हैं, पहले तो ये बताओ। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि इस तरह की बातें आप ये जो कर रहे हो, कहाँ लिखा इनकम टैक्स फ्री है, मुझे बताओ जरा। किस दुनिया से आए हो भाई, कौन सी किताब है आपके पास, किस किताब में ऐसा लिखा है जरा बताओ। इनकम टैक्स तो और लिखा भी होगा ना किसी किताब में तो वो गलत है। मैं आपको बता रहा हूं कि इनकम टैक्स अभी कुछ समय पहले की बात है, भारत के राष्ट्रपति खुद बोले थे, आप अब आप बोले कि वो भी गलत बोल रहे हैं। चलिए मैं गलत बोल रहा हूं ना, मैं राष्ट्रपति तो हूं नहीं, हो सकता है कि मुझे जानकारी नहीं है। अभी कुछ समय पहले हमारे जो वर्तमान राष्ट्रपति है उन्होंने खुद ने एक समारोह में ये बात बोली थी कि आपको क्या लगता है कि मैं इनकम टैक्स पे नहीं करता। अच्छा, सुने थे कि नहीं सुने थे आपने भारत के राष्ट्रपति जी का वो स्टेटमेंट या वो न्यूज सुनी थी कि नहीं सुनी थी? ऐसे ना कुछ तो भी चालू या ऐसे स्तरहीन किताबें पढ़ोगे तो फिर आपका कुछ हो ही नहीं सकता। कभी भूल जाओ कि आपका कुछ जीवन में होने वाला है। वो तो खुद बोले थे कि मैं पे करता हूं, मतलब वो भी झूठ, मैं भी झूठ बोल रहा हूं, वो भी झूठ बोल रहे हैं और सब झूठ बोल रहे हैं। आप, आप रिटायर हुए हो क्या राष्ट्रपति के पद से? आपको ज्यादा पता है क्या?
चलो ठीक है, अगर आपको किसी भी बात में अगर कभी ऑब्जेक्शन होता है ना तो उसको बोलने का एक तरीका होता है, एक लहजा होता है। माता पिता ने ज्यादा नहीं तो थोड़ा बहुत तो आपको सिखाया ही होगा, कुछ तो बताया ही होगा कि आपको अपने से बड़े या अपने टीचर या एडुकेटर से बातें कैसे करनी है या उन्हें किस तरीके से आपको जो है बात जो है कमेंट करना है। ऑब्जेक्शन होने से गड़बड़ नहीं है, ऑब्जेक्शन हो सकता है, आपको मेरी बात गलत लग सकती है, मेरी बात से आपको इत्तेफाक हो सकता है वो चीज़, लेकिन उसका बोलने का एक तरीका भी तो होता है। तो ये ना, ये चीज़ बाद में पढ़ना, ये सब छोड़ दो अभी। जो laxmikanth या जो एनसीईआरटी या जो किताबें पढ़ रहे हो ना वो सब छोड़ दो, पहले थोड़े से मैनर्स लो, पहले थोड़े से जो है ना अदब और जो लहजा है, जो तहजीब है वो लेके आओ, उसके बाद आ, बाद ये सब पढ़ना, ठीक है। चलिए, तो हम लोग आ, बात कर रहे थे कि उन्हें क्या-क्या सुविधाएं मिलती हैं, तो उन्हें रिटायरमेंट के बाद भी, ठीक है, ये सारी चीजें मिलती हैं। अरे तो मुझे एक बात बताओ कि आप m laxmikant पर भरोसा कर सकते हो, आप एनसीईआरटी पे भरोसा कर सकते हो, पर जो राष्ट्रपति खुद कह रहे हैं उस पर नहीं करोगे? कमाल हो यार, मतलब जो वो खुद बोले हैं वो गलत बोल रहे हैं। आप जाके रामनाथ कोविंद जी से मीटिंग करिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, मिलिए और उन्हें बोलिए कि देखिए एनसीईआरटी में या laxmikanth में ये लिखा है, आप, आप झूठ क्यों बोले, आपने गलत क्यों कहा, मतलब आपको खुद को ही पता नहीं कि आप ये करते हो कि नहीं करते हो। चलो मेरे लिए तो भाई भारत के राष्ट्रपति जी ने जो कहा वो सही है, आपको किताब में ज्यादा सही दिखाई दे रहा है क्या? छोड़ो। तो हमारे सुविधाओं वाली बात हम लोग कर रहे थे कि भारत के राष्ट्रपति को क्या-क्या सुविधाएं। अब देखो निधन अगर हो जाए, ये तो रिटायरमेंट की बात है, ठीक है, और चलिए ये तो हो गई बात रिटायरमेंट की। अगर निधन हो जाए तो क्या होगा?
निधन के बाद उनके जो पति या पत्नी जो भी होंगे ना, उनके पार्टनर जो होते हैं, उनके पति पत्नी या जो भी परिवार को पेंशन मिलती है। अब ध्यान ये रखना है कि पेंशन जो है वो पत्नी या पति जो भी होगा उसको भी मिलेगी, बट इसमें आपको ये याद रखना है तो पति या पत्नी को पेंशन मिलता है और ये पेंशन भारत के राष्ट्रपति को मिलने वाली पेंशन से आधी होती है। इस बात को भी ध्यान रखना, जो पेंशन मिलती है पति या पत्नी को वो राष्ट्रपति को मिलने वाली पेंशन से आधी होती है। मतलब अगर राष्ट्रपति को 30 लाख पेंशन मिल रही है रिटायरमेंट के बाद तो पत्नी को और मिलेगा, उन्हें आधी मिलेगी, ठीक है, उन्हें 15 लाख मिलेगी। इसके अलावा उन्हें भी एक आवास, फोन की सुविधा, कार, चिकित्सा सुविधा, यात्रा सुविधा, सचिवालय का स्टाफ, बीस हजार रुपए प्रतिवर्ष का कार्यालय खर्च, ये सब मिलता है। तो ये आपने देखा है कि भारत के राष्ट्रपति को क्या-क्या सुविधाएं पद पर रहने के बाद और पद पर रहने के बाद भी, रिटायरमेंट के बाद भी। Is that clear? चलो, इसके अलावा भारत के राष्ट्रपति को कई सारे विशेष अधिकार भी प्राप्त हैं, ठीक है। उन्हें अपने आधिकारिक कार्यों में किसी भी विधिक जिम्मेदारियों से उन्मुक्ति होती है। अब यहाँ छोड़िए, आप जरा जाने दीजिए इनको, ये शायद एक बात भूल रहे हैं, सबसे बेसिक बात ही भूल गए। जिस किताब का, जिस पुस्तक का ये हवाला दे रहे हैं वो किताब ही मैं पढ़ा रहा हूं। ये, ये मैं अपनी कोई नोट्स नहीं आपको बता रहा हूं, ये तो उस किताब में जो लिखा है वही मैं आपको यहाँ पढ़ा रहा हूं। शायद आप सबसे बेसिक बात ही भूल गए कि जिस बुक का आप रेफरेंस दे रहे हो वही बुक चल रही है यहाँ पर। ओके, तो ये तो हो गई उनके कुछ अधिकार। अब देखो इसके साथ साथ और भी कुछ चीजें हैं, उनके कुछ विशेष अधिकार और उन्मुक्तियों के बारे में भी मैं आपको बता देता हूं। देखो, अपने कार्यकाल के दौरान उन्हें क्या-क्या अधिकार दिए, विशेष अधिकार। किसी भी आपराधिक कार्यवाही से उन्मुक्ति होती है, ये बात ध्यान रखना। यदि कार्यकाल के दौरान कोई आपराधिक कार्यवाही उन पर चलाना आप चाहें तो आप नहीं चला सकते। उनके व्यक्तिगत कार्यों के लिए भी आप उनके ऊपर कोई केस नहीं कर सकते। जैसे मान लीजिए कि राष्ट्रपति से कोई अपराध हुआ है तो आप जैसे आम लोगों के ऊपर केस कर सकते हो ना। जब तक भारत के राष्ट्रपति पद पर हैं तब तक उनके खिलाफ कोई केस नहीं हो सकता, उन्हें छूट दी गई है, ठीक है। आप उनके व्यक्तिगत कार्यों के लिए भी उनके ऊपर केस नहीं कर सकते जब तक कि वो पद पर है। फिर उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, समझ में आया? जब तक ये राज्यपाल राष्ट्रपति दोनों को ये छूट है कि जब तक वो पदावधि, जब तक पद पर हैं, तब तक पदावधि के दौरान उनके खिलाफ किसी का न्यायालय में, भारत के किसी कोर्ट में, किसी न्यायालय में कोई आपराधिक कार्रवाई शुरू नहीं की जा सकती। ये एक विशेष अधिकार है, जैसे हमने अनुच्छेद चौदह पढ़ा है। आर्टिकल 14 में मैंने आपको विधि के समक्ष समता बताया था, विधियों का समान संरक्षण बताया था। तब मैंने आपसे कहा था कि आर्टिकल ध्यान रखना अनुच्छेद 361, संविधान का अनुच्छेद 361 जो है वो भारत के राष्ट्रपति को कुछ विशेष उन्मुक्तियां प्रदान करता है। और एक प्रकार से ये क्या है, विधि के समक्ष समता का अपवाद है। जैसे आम नागरिकों के खिलाफ आप कभी भी केस कर सकते हो कुछ भी गलत होने पर, यहां उनके खिलाफ कोई केस नहीं कर सकते जब तक वो पद पर है। ये तो गरिमा क्या रहेगी पद की। अब पता चला कि राष्ट्रपति के खिलाफ कोर्ट में केस चल रहा है और वो जो है तारीख पर लड़ रहे हैं, जाते तारीख पर जा रहे हैं, वो अपने पद पर भी है और उधर तारीख पर जा रहे हैं, केस लड़ रहे हैं वो राष्ट्रपति जी के लिए, मतलब सोचिए कितनी गलत जो है परिस्थिति पैदा हो जाएगी। जब तक पद पर है तब तक तो नहीं, ठीक है, उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, न ही जेल भेजा जा सकता है। हालांकि दो महीने के नोटिस देने के बाद उनके कार्यकाल में उन पर किसी निजी कृत्यों के लिए अभियोग चलाया जा सकता है। अब आपको अगर ऐसा करना है तो दो महीने का नोटिस यहां देना पड़ता है। चलिए ये हो गया, ये छूट है, कुछ विशेष अधिकार है। अब पदावधि, महाभियोग और ये कल पढ़ेंगे। कल ठीक 12 बजे जब ये session स्टार्ट होगा, then we will discuss about the impeachment on the president. Bharat के राष्ट्रपति की पदावधि आपको पता है पद ग्रहण करने से पांच साल होती है और इन्हें हटाना हो तो अनुच्छेद इकसठ में महाभियोग की प्रक्रिया का वर्णन है। महाभियोग क्या होता है, महाभियोग के द्वारा राष्ट्रपति को कैसे हटाया जाता है, ठीक है, और भारत के राष्ट्रपति को हटाने की ये प्रक्रिया है क्या, एक अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है। आप ऐसे चलते रास्ते कभी राष्ट्रपति को नहीं हटा सकते, कुछ शर्तें हैं, एक आधार है और उसके बाद एक प्रक्रिया जो बड़ी जटिल है। इसीलिए भारत में कभी किसी राष्ट्रपति पर महाभियोग ना तो चलाया गया है ना हटाया गया है।
है ना। तो इस session को यहीं से आगे कल हम लोग कंटिन्यू करेंगे। I hope कि आपको समझ में आया होगा और सब कुछ जो मैंने आज बताया, निर्वाचन वगैरह सब क्लियर हुआ होगा। कल आप ठीक 12 बजे आइएगा, 12 बजे से इस session को यहीं से कंटिन्यू करेंगे और आगे की जो दास्तां है वो यहाँ से जानेंगे और राष्ट्रपति से जुड़े हुए जो शक्तियों के प्रावधान है, जो भी शक्तियां भारत के राष्ट्रपति को दी गई हैं उसके बारे में हम लोग कल ठीक 12 बजे डिस्कस करेंगे। आप लोग मिस मत करना। पहली बात तो ये कि session को टाइम पर है, ठीक है। टाइम पर अटेंड करने का मतलब है कि आप लोग 15-20 मिनट बाद आते हैं कई बार, तो एग्जैक्ट 12 बजे मैं टाइम क्लास स्टार्ट कर देता हूं, तो आपको ताकि बीच में दिक्कत ना आए समझने में, स्टार्टिंग से क्लास को देखिए लास्ट तक। ओके, तो ये session अगर आपको अच्छा लगे तो please don't forget to like, इसे लाइक करना ना भूलें, शेयर करिए इसे और इस सीरीज को देखते रहिएगा। आगे अभी बहुत कुछ है, अभी तो हम लोग भाग 5 शुरू ही किए हैं, अभी तो कार्यपालिका शुरू हुई है, अभी तो संसद वगैरह, विधायिका, न्यायपालिका और बहुत कुछ अभी बाकी है। And this is my referral code guys, CKLIVE, CK Live is my referral code. You can use this code for extra 10% discount. Okay, हम लोग फिर मिलेंगे। आप लोग जब भी अनअकैडमी का कोई भी सब्सक्रिप्शन लें तो इस रेफरल कोड को CKLIVE इसको यूज करें, ठीक है। इस रेफरल कोड से आपको डिस्काउंट में मिलेगा, मेरा पर्सनल गाइडेंस मिलेगा। हम फिर मिलेंगे, सभी को धन्यवाद। Thank you very much, bye bye, take care, जय हिंद, let's crack.